हेलो बच्चों, तो वापस स्वागत है आपका समग्र बैच में। हम लोग बात कर रहे थे एंशिएंट इंडिया की और आइए अपना डिस्कशन कंटिन्यू करते हैं। तो हम लोग सत्रहवें चैप्टर पे आ गए, RS sharma से हम पढ़ाई कर रहे हैं, राइट। RS sharma जी की बुक है, आप एनसीईआरटी फॉलो कर सकते हैं, आप उनकी किताब फॉलो कर सकते हैं, आप PDF फॉलो कर सकते हैं, whatever works for you, but please notes बनाइए और जो है यू नो नोट्स आपको हेल्प करेंगे इवेंचुअली रिवाइज करने में। अदरवाइज बार बार ये वीडियोस देख पाना आपके लिए पॉसिबल नहीं होगा। एनीवे, तो हम लोग बात करने वाले हैं सत्रहवें चैप्टर में और एंटर कर रहे हैं satavahanas के युग में, राइट। satavahanas का जिक्र हम लोग आज करेंगे। तो सो जो है age of satavahanas का हमारा पूरा डिस्कशन है। मैं अभिषेक श्रीवास्तव और मैं आपको हिस्ट्री और कल्चर पढ़ाता हूं, बाकी आप मेरे बारे में यहां से पढ़ लीजिए। तो, तो इसमें हम टोटल सात टॉपिक कवर करेंगे। एक बात करेंगे पॉलिटिकल हिस्ट्री कि satavahanas में कौन कौन से राजा हैं, क्या है। फिर हम बात करेंगे कि उस समय मटीरियल कल्चर किस तरफ जा रहा है। बात करेंगे society, polity, then religion, architecture और लैंग्वेज, राइट है ना। ये जो है छोटे छोटे कुछ टॉपिक्स हैं, आइए जो है समझते हैं। तो स्टार्ट करते हैं पॉलिटिकल हिस्ट्री से। तो ना satavahanas का अगर हम राज्य देखें तो satavahanas के राज्य में आपको दिखाई देगा कि भाई इंपॉर्टेंट सेंटर्स अगर मैं मार्क करूं, है ना, just for the sake of understanding, तो satavahanas अपने पीक में इवन मालवा वाला जो पार्ट है, राइट, satavahanas जो जगह है मेनली स्टार्ट होती है महाराष्ट्र एरिया से, but but they have expanded to the to the Andhra Pradesh as well. तो आंध्र प्रदेश में भी आपको दिखाई देगा, कर्नाटका में भी जो है satavahanas का राज्य है, प्लस एक समय में गुजरात में भी कर्नाटका जो है satavahanas का राज्य नजर आएगा। तो इंपॉर्टेंट सेंटर्स अगर हम देखें तो इंपॉर्टेंट सेंटर्स में एक प्रतिष्ठान उनकी एक इंपॉर्टेंट कैपिटल है अमरावती है, और अमरावती के पास ही एक और जगह है नागार्जुन कोंडा, नागार्जुन कोंडा एक इंपॉर्टेंट सेंटर ये भी है। एक और आप ध्यान रख सकते हैं बनवासी, वनवासी, राइट। यहीं पे हालांकि एक और जगह मैं मार्क करना चाहूंगा जो है जिसको आगे जिक्र करेंगे, डिस्कस करेंगे, ये जगह है करीमनगर, करीमनगर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सेंटर्स हैं। तो ज्योग्राफिकली ये एरिया है satavahanas का। पहले समझते हैं कि satavahanas कहानी जो है कहाँ की है और जो हमने अब तक पढ़ा हुआ है जरा उसको कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो अब तक जो हम लोग बात कर चुके हैं, लास्ट हम लोग डिस्कशन कर रहे थे कि अगर स्टार्ट करूं मैं वापस वैदिक एरा से, तो वैदिक एरा के बाद हम लोगों ने डिस्कशन किया था महाजनपदास का। तो हमने समझा वैदिक एरा, ये कहानी थी टिल 500 बीसी, करेक्ट है ना। शुरू करा था हम लोगों ने रफली 1500 बीसी से, तो हजार साल की कहानी वैदिक एरा हमने समझी थी। फिर हमने बात करी कि भाई अर्बनाइजेशन आ गया है, महाजनपदास, ये हमने डिस्कशन किया, समझा कि हाँ ये मगध किस तरह राइज कर रहा है, Nanda dynasty and all, right. फिर हमने शुरू करी यहां से कहानी लगभग 325 से हमने कहानी शुरू करी मौर्यास की, समझा चंद्रगुप्त मौर्य को और अशोक को। देन आफ्टर मौर्यास हम लोगों ने कहानी स्टार्ट करी which is called as mercantile era. तो 200 बीसी से हमारी कहानी जा रही है टिल टिल 300।
सीई तक, मतलब टोटल 500 साल की कहानी है, 500 इयर्स की हमारी ये स्टोरी है। इसको हमने कहा कि this is mercantile era, mercantile era. Plus हमने ये भी समझा कि ये वो एरा है जब, जब बाहर से काफी लोग इन्वेड कर रहे हैं, starting from, starting from Bactria. Bactria की हमने कहानी समझी थी, इंडो ग्रीक्स, ग्रीक आ गए थे, ग्रीक कल्चर लेकर आ गए थे, लास्ट वीडियो का डिस्कशन। उसी के साथ हमने समझा था कि फिर साकाज आए थे, साकाज जिसमें हमने बात करी थी रुद्र दामन की, हमने बात करी थी पार्थियंस की, और लास्ट अपना डिस्कशन था कुषान्स का, कि सबसे आखिरी में आए थे कुषानाज, जिसमें हम लोगों ने, हम लोगों ने कनिष्क का डिस्कशन किया था। तो ये हमने ऑलरेडी समझा हुआ है। आज जो हम बात करने जा रहे हैं, हम बात करने जा रहे हैं कि इसी दौर में, इसी एरा में व्हाट वी आर ऑब्जर्विंग कि एक और राज्य है आपके डेक्कन एरिया में, which is, which is Satavahanas. अभी एकदम से इतना बड़ा राज्य नहीं क्रिएट हो रहा, यही समझेंगे कैसे हो रहा है satavahanas. प्लस हमने एक और बात जो है जिक्र किया था सुंगास का, यहाँ पे सुंगास है और सुंगास को रिप्लेस करेंगे कनवास। तो ये कहानी थोड़ा गढ़ते हैं कि हाँ इधर से नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट वाला एरिया तो हम समझते हैं कि हाँ इन्वेजन के अंडर है, ये पार्ट तो इन्वेजन के अंडर है, राइट है ना, बाहर से लोग आ रहे हैं, बहुत सारे लोग इन्वेड कर रहे हैं। बट इंडिजिनस डायनेस्टी हमारे जो है सदर्न हाफ में, राइट है ना, विंध्यास के नीचे एक हमें इंडिजिनस डायनेस्टी दिखाई दे रही है विच इज Satavahanas. Satavahanas. तो आइए इनको समझने की कोशिश करते हैं कि हाँ ये satavahanas क्या है। मैंने आपको थोड़ा सा एरिया दिखाया कि हाँ कहाँ की हम बात कर रहे हैं, राइट। इसी समय समझिए हम ये भी बात कर रहे हैं कि फॉरेन इन्वेजन चल रहा था, राइट। और स्टार्टिंग में इस डायरेक्शन में यहाँ पे सुंगास थे, बट जब तक ये लोग आएंगे राइज करेंगे तब तक सुंगास रिप्लेस हो जाएंगे कनवास से। तो ये जो इधर का पार्ट है this is Sungas and then Kanvas. और प्लस इधर हमने समझा कि हाँ बाक्ट्रियंस, साकास और फिर जो है पार्थियंस और फिर जो है कुशानास, बी एस पी के, ऐसा करके जो है सिनोनिम जो है, जो है वो बना लो, एक अपना शॉर्ट फॉर्म बना लो, राइट, निमोनिक बना लो, राइट। तो बी एस पी के। तो खैर, तो फिलहाल satavahanas की कहानी समझते हैं कि कहां से ये कहानी शुरू हो रही है। तो नाउ तो हमने समझा कि हाँ भाई जो है सेम नॉर्थ में सुंगास और कनवास और डेक्कन में satavahanas की एम्पायर क्रिएट हो रही है, राइट। आइए समझते हैं कि बैकग्राउंड क्या है। नाउ कहानी शुरू होती है, अगर हम सदर्न इंडिया की बात करें, राइट, सदर्न इंडिया की बात करें तो यहां पे हुआ करते थे मेगालिथ, मेगालिथ कल्चर हुआ करता था। अब ये क्या होता है भाई मेगालिथ कल्चर, मेगालिथ बरियल? तो नाउ थोड़ा सा कहानी पीछे लेके जाते हैं और अभी हम बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ सदर्न पार्ट की, राइट, विंध्यास के नीचे की पार्ट की। तो अगर हम जाने तो 1000 बीसी तक या 1300 बीसी तक रफली, राइट है ना, जस्ट राउंड फिगर अगर हम ले लें तो 1000 बीसी तक सदर्न हाफ में जो एज थी वो नियोलिथिक थी।
नियोलिथिक कल्चर हुआ करता था, राइट। हजार से लगभग तेरह सौ से हजार मान लीजिए आप कि यहां पे हुआ करता था नियोलिथिक कल्चर। ऐसा हम लोगों ने पढ़ा था नियोलिथिक। नियोलिथिक बोले तो क्या होता है? नियोलिथिक की अभी अभी एग्रीकल्चर आया है, राइट, है ना। एग्रीकल्चर की अंडरस्टैंडिंग है यहां पे, एग्रीकल्चर की अंडरस्टैंडिंग यहां पे है, कम से कम जो है यू कैन से सेटलमेंट होने लग गया है, खेती होने लग गई है, जैसे हम लोगों ने नियोलिथिक में पहले पढ़ा था। तो अभी साउथ इंडिया में या फिर विंध्यास के नीचे अगर आप समझिए, राइट, है ना, इस जोन में क्या चल रहा था? अभी इस जोन में नियोलिथिक कल्चर ही चल रहा था, राइट। सेम एरा में, सेम टाइम में हम बात कर रहे हैं कि थाउजेंड बीसी के आसपास आर्यंस आ चुके हैं, उसके पहले हम इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात कर चुके हैं, वो नॉर्थ इंडिया में था। लेकिन अगर आप सदर्न पार्ट में आएंगे तो सदर्न पार्ट में अभी वो टेक्नोलॉजी नहीं आई है, बदलाव नहीं हुआ है। तो थाउजेंड तक रफली या तेरह सौ तक रफली आप समझिए, तो यहां पे क्या कल्चर चल रहा है? नियोलिथिक कल्चर ही चल रहा है। नाउ ये कल्चर लगभग, राइट, अब अगेन एक्सकेवेशंस वगैरह हो रहे हैं तो ये चेंजेस थोड़े से होते रहेंगे, तो लगभग ये जो कल्चर है ये कल्चर आपका कंटिन्यू रहेगा टिल, टिल रफली 300 बीसी। रफली 300 बीसी ये कल्चर कंटिन्यू रहेगा। सॉरी, कौन सा एक नया कल्चर यहां पे क्रिएट होगा, right, which is called as megalith, megalith culture, right. फिर से कह रहा हूं कि हाँ, हजार तक, हजार तक क्या था? हजार तक था नियोलिथिक, लेकिन हजार से तीन सौ की जो कहानी है वो है एक अलग तरीके का culture which is megalithic burial या फिर मेगालिथिक कल्चर, मेगालिथिक कल्चर। अब इस कल्चर में क्या होता है, इस कल्चर में हमको सेटलमेंट एज सच नहीं मिली, राइट, है ना। सबसे यूएसपी समझो इस बात की कि नियोलिथिक में, नियोलिथिक में एग्रीकल्चर ऑलरेडी आ चुका था और मेगालिथिक में आयरन भी आ गया है, तो दे आर यूजिंग आयरन। तो इस कल्चर में एग्रीकल्चर भी है, एग्रीकल्चर भी है और आयरन भी है। तो यहां पे हमें सेटलमेंट नहीं मिली है, गांव नहीं मिले हैं, हमको सिर्फ और सिर्फ क्या मिले हैं, हमको बरियल मिले हुए हैं, राइट। यहां का कैरेक्टरिस्टिक एक्सकेवेशन जो हुआ है, एक्सकेवेशंस में वी हैव फाउंड बरियल्स। किस तरीके के बरियल्स हैं भाई? बरियल्स हैं कुछ इस तरीके के, बड़े-बड़े पत्थरों में बॉडी को नीचे दफन किया गया है, तो बरियल हमको मिल रहा है। अभी बड़ा बड़ा पत्थर है, इसीलिए क्या है, मेगा, मेगालिथ, बड़ा बड़ा पत्थर, तो मेगालिथ कल्चर कि ये वो कल्चर है जिसमें हमको जो बरियल मिल रहा है, बरियल कैसा है, मेगालिथिक है। अब इस बरियल में हमको क्या पता चला, इस बरियल में हमको पता चला कि ये जो बरियल है, लेट्स अंडरस्टैंड वन बरियल, तो भाई कोई लेट्स से खोदा गया, राइट, खोद के किसी को यहां पे लेट से दफन कर दिया गया।
राइट। और उसके ऊपर, उसके ऊपर क्या लगा दिए गए, पत्थर लगा दिए गए। अब वो अलग-अलग अरेंजमेंट हो सकता है, हो सकता है तीन पत्थर लगा दे, हो सकता है एक ही पत्थर लगाए, एक बड़ा सा पत्थर खड़ा कर दें, ऐसा भी पॉसिबल है भाई, राइट है ना। तो अलग-अलग अरेंजमेंट हो सकता है। तो चलिए मान लिया ऐसा कुछ अरेंजमेंट यहाँ पे हो गया, बॉडी नीचे दफन कर दी गई। तो हमें सिर्फ और सिर्फ इस तरह के बरियल्स मिले हैं। किस एरिया में? हमें इस एरिया में इस तरह के बरियल्स मिलते हैं, specially, specially in this area, right. Andhra, Tamil Nadu, इन सब एरिया में हमको बरियल्स मिलते हैं, राइट। इधर ज्यादा है, इधर कंपैरेटिवली कम है। नाउ, नाउ अब इस बरियल को हमने खोल के देखा तो हमको पता चला कि इसमें, इसमें जो है, इसमें कुछ, अ, पॉटरी भी रखी गई है, पॉटरी जैसे कि, जैसे कि रेड वेयर, बिल्कुल बेसिक तरीके की पॉटरी, रेड वेयर, जैसे कि, जैसे कि ब्लैक एंड रेड वेयर, कुछ ब्लैक पेंट भी कर दिया गया है, ब्लैक एंड रेड वेयर, बिल्कुल बेसिक तरीके की हमको पॉटरी इसमें मिल रही है। और क्या मिल रहा है? और हमको कुछ कुछ जो है ग्रेन्स व्रेन्स भी मिल रहे हैं, ग्रेन्स वगैरह के अवशेष मिल रहे हैं, यानी कि जब बॉडी को दफनाया गया होगा तो उसके साथ कुछ कुछ सामान भी रखा गया होगा। प्लस और क्या मिल रहा है? और हमको यहाँ पे वेपन्स भी मिल रहे हैं, और ये वेपन्स आयरन के हैं, और इसीलिए हमको पता है कि हाँ ये जो है ये आयरन यहाँ पे इस्तेमाल हो रहा था। तो अगर नॉर्थ इंडिया में अगर आप देखिए तो नॉर्थ इंडिया में कंपैरेटिवली आयरन यूजेज थोड़ा 800 तक आया है, लेकिन साउथ इंडिया में आयरन का इस्तेमाल जो है वो 1000-1300 के आसपास आयरन का इस्तेमाल चालू हो चुका था, ऑलरेडी चालू हो चुका था। नाउ, नाउ अब ये जो कम्युनिटी है इसमें वेपन्स हमको मिल रहे हैं और सबसे ज्यादा वेपन्स ही मिल रहे हैं। इसका मतलब अगर वेपन्स की संख्या इतनी ज्यादा है, वेपन्स अगर इतने ज्यादा हैं आयरन के, इट मींस कि ये जो सोसाइटी है, ये जो ट्राइब है, ये टेक्निकली बिलोंग करती है, डिपेंड करती है हंटिंग पे, hunting and gathering. But grains भी मिले हैं, यानी कि इनको एग्रीकल्चर भी आता है। हमें कुछ टूल्स भी मिले हैं, टूल्स जैसे कि, जैसे कि हो, जैसे कि फावड़ा। इसका मतलब, इसका मतलब कि हाँ भाई एग्रीकल्चर आता है, एग्रीकल्चर प्रैक्टिस हो रहा है। तो यहां ऊपर ही रहने देते हैं उसे, राइट। तो एग्रीकल्चर प्रैक्टिस हो रहा है। और ऑल्सो ध्यान देने वाली बात यह है कि जो आयरन के जो वेपन मिले हैं, वेपन कहीं ज्यादा मिले, टूल्स जो मिले हैं वो वगैरह जो है ये बहुत कम मिले। यानी कि एग्रीकल्चर वो लोग करते थे, जानते थे, लेकिन एग्रीकल्चर बहुत ज्यादा यूज नहीं होता था, राइट। ज्यादा डिपेंडेंट, डिपेंडेंसी किस तरफ है? हंटिंग और हंटिंग एंड गैदरिंग पे, मे बी जो है एनिमल डोमेस्टिकेशन पे। अगर हंटिंग गैदरिंग हो रही है, एग्रीकल्चर भी हो रहा है, इसका मतलब एनिमल डोमेस्टिकेशन भी हो रहा होगा। ये सब डिपेंडेंसी जो है यहां पे ज्यादा रही होगी, specially hunting and gathering. Agriculture भी आता है भाई। तो इस तरीके का कल्चर हुआ करता था कहां पे? इस तरीके का कल्चर था आपका मेगालिथ साइड में, राइट है ना, आपके सदर्न पार्ट में, या फिर जो है विंध्यास के नीचे अगर आप समझिए, हम कहां की बात कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं कि हाँ भाई इस एरिया में हमको ऐसा कुछ कल्चर नजर आ रहा है।
नाउ नाउ फिर हमने बात करी कि भाई नॉर्थ में आई मौर्यन एम्पायर। अब जब मौर्यन एम्पायर आई तो हम लोगों ने डिस्कशन किया था, एक याद करिए डिस्कशन किया था कि ऊपर से बहुत सारा कल्चर नीचे की तरफ फ्लो करेगा, राइट। मटेरियल कल्चर जो है ऊपर से नीचे फ्लो करेगा। आयरन का यूजेस तो पहले से ही है, बट उसके साथ साथ कॉइनेज, राइट, ब्रिक, ब्रिक बनाने की जो कला है, वेल्स बनाने की जो कला है, राइट, स्टेट कैसे ऑपरेट करता है, coinage and all, writing etcetera, ये सारी नीचे की तरफ चीजें परकोलेट करेंगी। और जब वो नीचे की तरफ परकोलेट करेंगी तो ये जो मेगालिथिक कल्चर है ये बदलने लगेगा और धीरे-धीरे हमें स्टेट का फॉर्मेशन दिखाई देगा। तो यहां पे जाके मौर्यन अंपायर के बाद, तो 300 बीसी मैंने लिखा है, but technically after Mauryan empire, यानी, यानी कि, यानी कि रफली लेट से, लेट से 100 बीसी के आसपास, 100 बीसी के आसपास हमको स्टेट्स की फॉर्मेशन दिखने लगेंगे। जैसे कि, जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि यहां पे राइज होगा satavahanas का। और सिमिलर डिस्कशन हमारा नेक्स्ट चैप्टर का डिस्कशन है विच इज संगम। तो संगम एज अभी मैं नहीं डिसाइड कर रहा, जो है डिस्क्राइब कर रहा हूं, बट यही डिस्कशन हमारे अगले चैप्टर में भी है कि हाँ किस तरीके से यहाँ पे स्टेट्स का फॉर्मेशन हो रहा है, एक राज, एक राज जो है एक राज्य क्रिएट हो रहा है। अब तक चीजें ट्राइबल, ट्राइबल स्टेट में थी, बट अब ट्राइबल्स को थोड़ा ऑर्गेनाइज भी किया जा रहा है, कोई एक राज्य क्रिएट हो रहा है, क्योंकि ऊपर से बहुत सारे नए आइडियाज फ्लो कर रहे हैं because of the Mauryan empire. तो धीरे धीरे satavahanas का पहला, आप समझिए पहला अगर स्टेट जो, अ, डेक्कन एरिया में क्रिएट हो रहा है वो कैसा स्टेट है, वो है satavahanas का स्टेट। नाउ तो मेगालिथिक कल्चर यहाँ पे ऑलरेडी एग्जिस्ट करता था, मैंने आपको बताया। तो they were, they were called as megalith builders, कि मेगालिथ इस तरह की ग्रेव बनाने वाले मेगालिथ बिल्डर्स। ये लोग प्लेन्स में ज्यादा नहीं मिलते, राइट है ना, अपलैंड एरिया में ज्यादा मिलेगा ये सब, राइट, अपलैंड एरिया पे, नॉट ऑन द प्लेन्स। तो खैर, तो खैर, तो this is how, this is how जो है पहले ऑलरेडी था एक जो है मेगालिथ कल्चर, बट ऊपर से जो बहुत सारी बातें आई जैसे अशोका या फिर मौर्यंस के बाद बहुत सारी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हुई, जैसे कि जो है आयरन, आयरन का प्लॉशेयर, राइट, आयरन का प्लॉशेयर, हल, हल का आइडिया ऊपर से आ गया, पैडी ट्रांसप्लांटेशन होने लग गया। हम लोग बात कर रहे थे शाली की, राइट, जो है पैडी ट्रांसप्लांटेशन की, urbanisation, writing, state, wells, bricks, ये जो सारे आइडियाज ऊपर से फ्लो करेंगे, this will, this will lead to the rise of Satavahanas, right. तब धीरे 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 यहाँ पे स्टेट का फॉर्मेशन होने लगेगा। ग्रेजुअल प्रोसेस है, ये नहीं कि एकदम से राइज हो जाएगा। इट विल बी लाइक कि हाँ रफली आप समझिए कि हंड्रेड बीसीई से, हंड्रेड बीसीई से शुरू होगा, and then we will see कि बाय टू ट्वेंटी एडी।
ऑलमोस्ट चार साल में एक अच्छा खासा स्टेट हमें यहाँ पे दिखाई देने लगेगा, right. This will take some time, but हाँ एक अच्छा खासा स्टेट हमें यहाँ पे नजर आएगा। तो नाउ, तो जैसे ही हमको satavahanas के बारे में पता चलता है एक्चुअली पुराणों से, राइट। पुराण जब लिखे गए तो उसमें satavahanas का भी जिक्र था। तो satavahanas जो है, दो पुराण अगर हम देखें तो एक मत्स्य पुराण और दूसरा वायु पुराण। तो मत्स्य पुराण और वायु पुराण में satavahanas का जिक्र कहा, जिक्र किया गया है। बट, बट सतवा, आ, जो तो हम समझ रहे हैं कि हाँ जो है satavahanas की एंट्री कैसे हुई, टाइमलाइन पे हमने प्लेस कर लिया है। satavahanas को कहा गया है आंध्राज, आंध्राज कहां पे, इन पुराण। तो पुराणों में satavahanas को आंध्रा कहा गया है, कहीं भी सतवाहना नहीं कहा गया है, राइट। जबकि satavahanas ने अपने सारे इंस्क्रिप्शंस में, जहां भी उन लोगों ने अपने इंस्क्रिप्शंस वगैरह लिखे हैं, वहां पे अपने आप को क्या कहा है, सतवाहना कहा है। इंस्क्रिप्शंस में उन्होंने कभी आंध्रा नहीं कहा गया है, कहा है। But again as per the story we understand कि हाँ ये दोनों बातें सेम है, satavahanas ही actually Andhras, right. So now, now as I said कि हाँ ये जो स्टार्ट हो रही है कहानी रफली फर्स्ट सेंचुरी बीसी से स्टार्ट हो रही है, रफली फर्स्ट सेंचुरी बीसी। मतलब, मतलब अगर हम देखें तो ये कहानी satavahanas की चालू होती है रफली हंड्रेड बीसीई के आसपास या बाद में कहीं पे, राइट। अब हंड्रेड बीसीई, फिर आएगा जीरो, फिर आएगा लेट्स से हंड्रेड सीई, फिर आएगा टू हंड्रेड सीई, और यहीं तक की कहानी। तो ये टोटल कहानी, टोटल कहानी एंड जो है वो दो सौ बीस मैक्स है। बट, बट फिर भी तीन सौ साल का राज्य है, टोटल थ्री हंड्रेड ईयर्स दिख रहे हैं हमको satavahanas के, three hundred years we are talking about Satavahanas, Satavahanas. तो टोटल तीन सौ साल का जो है ओवरऑल हमें राज्य जो है satavahanas का यहाँ पे नजर आ रहा है। नाउ satavahanas का राज्य जब शुरू हुआ था तो हमें ऐसा दिखता है कि satavahanas का राज्य एक्चुअली महाराष्ट्र एरिया से, इस एरिया से चालू हुआ था। बट धीरे धीरे जैसे जैसे उनकी एम्पायर बढ़ती जाएगी, वी विल सी कि they will spread to Andhra, they will spread to Karnataka and they will spread to this region called as Malwa. Malwa का कोर पार्ट, मेन सेंटर जो है वो है उज्जैन। तो धीरे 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 एकदम एकदम छोटी सी शुरुआत होगी, महाराष्ट्र से, डेक्कन एरिया से शुरुआत होगी, बट धीरे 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 ये एम्पायर बड़ी होती चली जाएगी। तो जैसा कि मैंने कहा कि हाँ this will take some time, right है ना, कि हाँ जो है this will take some time, कि हाँ ये हंड्रेड का जो पार्ट है यही पीक है और फिर जो है यू नो डिक्लाइन सा हो जाएगा।
तो इस तरह से जो है हमें ये एम्पायर दिखाई दे रही है। We have placed them on geography, right. Geographically हमने समझ लिया है कहाँ की बात है, टाइम पे हमने बात कर ली है कि किस ड्यूरेशन की हम बात कर रहे हैं। ये वही समय है जब नॉर्थ वेस्ट साइड से इन्वेजन्स हो रहे हैं, राइट, बैक्ट्रियंस वगैरह की एंट्री हो रही है। मर्केंटाइल एरा 200 से 200 की कहानी, राइट, सॉरी तीन, 200 से 300 की कहानी, 500 साल का टोटल समय, राइट। नाउ अब यहां पे कुछ राजाओं की बात करते हैं। हमें, हमें यहां पे दिखाई देंगे कि again we can not put exactly on the timeline but रफली, राइट, है ना, इधर उधर टाइम दिया हुआ है बट बहुत एक्यूरेट है नहीं। तो इनिशियल ईयर्स में अगर हम बात करें तो इनिशियल ईयर्स में फाउंडर जो हमको देखते हैं, जो पहला नाम हमें पता चलता है, and not we not we are we are not very sure कि फाउंडर यहीं पे है, राइट, है ना, बट फिर भी जो फर्स्ट नेम हमें पता है वो है Simuka. Simuka, Simuka sounds more like a founder, right. ये शायद यहां से राज्य चालू हुआ है satavahanas का, तो पहला जो नाम है वो है Simuka. Second, second famous king is we have, we have Shri Satakarni one. Shri Satakarni one, these are initial kings. Shri Satakarni one. Now Shri Satakarni one की जो वाइफ है नगनिका, तो इनकी एक वाइफ है नगनिका। नगनिका, नगनिका एक्चुअली जो है एक इंस्क्रिप्शन लिखेंगी एट नाना घाट। तो इनका एक इंस्क्रिप्शन है एट नाना घाट, जहां से हमें उनके बारे में पता चलता है, नाना घाट। तो नाना घाट इंस्क्रिप्शन, राइट, उन पता चलता है हमको कि she is also a regent queen, husband की वाइफ, हस्बैंड की डेथ के बाद she will continue the rule, rule. Plus, plus Shri Satakarni sounds like first powerful king of Satavahanas, right. तो Shri Satakarni that way is important. Plus यहां पे ये भी लिखते हैं कि हाँ जो, जो श्री सतकारणी हैं ये है दक्षिण पथनाथा। दक्षिण पथनाथा मतलब दक्षिण पथनाथा मतलब दक्षिण एरिया का नाथ, हेड। तो he is the head of the दक्षिण एरिया, ऐसा भी टाइटल हमको यहां पे दक्षिण पथनाथा दिखाई देता है श्री सतकारणी के बारे में। प्लस, प्लस जो है we also get to know कि यहां पे ये कहती हैं कि 13 गांव का डोनेशन हुआ है, 13 विलेजेस डोनेटेड, मतलब इस तरह का कुछ डोनेशन भी चल रहा है। क्यों चल रहा है भाई, क्यों ये गांव क्यों डोनेट किया इन्होंने, चलिए ये सवाल है अभी थोड़ी देर में देखेंगे, राइट, है ना, कि डोनेशन वगैरह क्यों चल रहा है, ये सवाल थोड़ी देर में एड्रेस करेंगे। अब यहीं पे एक और, एक और जो है नाम आता है सतकारणी टू, सतकारणी टू, जिन्होंने, जिन्होंने, जिन्होंने जो है एडिशन करवाया है, पहले से ही स्तूपा था तो सांची स्तूपा में एडिशन कराया, सांची स्तूपा में कंस्ट्रक्शन वगैरह ऐड किया है, राइट, है ना। तो सांची स्तूपा, तो टेक्निकली एम्बेलिशमेंट, तो सांची स्तूपा का एम्बेलिशमेंट इन्होंने करा है। ये बुक्स में नहीं है, बुक में नहीं है मतलब आपकी, तो इसे नोट कर लीजिएगा। तो सांची स्तूपा का एम्बलिशमेंट इज विद सतकारणी टू। एक और नाम यहीं पे आता है हाला। हाला का नाम वैसे है जो है किताब में, राइट। हाला, हाला ने किताब लिखी है विच इज गाथा सप्तशती। गाथा सप्त, इसको थोड़ा ऊपर कर देते हैं, गाथा सप्तशती। गाथा सप्तशती उन्होंने किताब लिखी है। And this is, this is in Paishachi Prakrit या फिर प्राकृत आप लिख सकते हो कि प्राकृत में उन्होंने किताब लिखी है। यानी कि, यानी कि लैंग्वेज जो पॉपुलर लैंग्वेज है यहाँ पे वो कौन सी लैंग्वेज है? प्राकृत। प्राकृत ही क्यों होगी भाई? अरे भाई अशोक, अशोक ने जो है नीचे सारे अपने जो पत्थर वत्थर लगवाए थे, राइट। हम लोग बात कर रहे थे कि अशोक अपने रॉक एडिक्ट्स वगैरह लगवाएगा, राइट। तो वो जो रॉक एडिक्ट्स है उसमें कौन सी भाषा इस्तेमाल हो रही है? प्राकृत इस्तेमाल हो रही है। जो स्क्रिप्ट है वो ब्राह्मी स्क्रिप्ट इस्तेमाल हो रही है। तो यहाँ भी ब्राह्मी स्क्रिप्ट और प्राकृत लैंग्वेज यही चल रही है। ये लैंग्वेज ऊपर से ही आ रही है एक्चुअली। ओवरऑल इंडिया में प्राकृत काफी पॉपुलर है, राइट। तो यहाँ पे प्राकृत जो है यहाँ पे हमें दिखाई देगी। Now the most important king इस पूरे ड्यूरेशन, ये इनिशियल, इनिशियल किंग्स की हम बात कर रहे थे, लेकिन इस पूरे ड्यूरेशन में जो सबसे इंपॉर्टेंट राजा हैं वो हैं आपके गौतमी पुत्र सतकारणी, राइट। तो लेट्स टॉक अबाउट गौतमी पुत्र सतकारणी। तो गौतमी पुत्र सतकारणी, तो इनको, इसको थोड़ा आगे लेके चलते हैं टाइमलाइन को। गौतमी पुत्र सतकारणी, तो गौतमी पुत्र सतकारणी he is from 106 to 130 AD. Again, again years को लेके बहुत ज्यादा परेशान मत होना क्या रटना वटना है, नहीं कुछ रटना नहीं है। एक तो 100% एक्यूरेसी हमको नहीं पता कि हाँ कितनी है, प्लस, प्लस रफ आइडिया कि हाँ कहाँ की बात हो रही है, बस इतना बहुत है। तो एक सौ से छह, एक सौ छह से 130, तो अगर हम इनको टाइमलाइन पे लिखें तो हमें दिख रहा है कि he is somewhere from here to here. Here we have Gautamiputra, Gautamiputra Satakarni. This is the reign of Gautami Putra Satakarni, right. पूरी कहानी में सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई राजा है तो वो है गौतमी पुत्र सतकारणी, राइट। सो गौतमी पुत्र सतकारणी। सो नाउ तो गौतमी पुत्र सतकारणी हम देखेंगे कि गौतमी पुत्र सतकारणी के बारे में नासिक में लिखा हुआ है, राइट। इनकी मदर हैं गौतमी बालाश्री। तो लेट मी ऐड, तो हम बात कर रहे हैं गौतमी पुत्र सतकारणी की, अगर वहीं पे जगह है तो लिख लीजिएगा गौतमी पुत्र सतकारणी। एंड इनकी मदर है, मदर है गौतमी बालाश्री। तो मदर गौतमी है तो गौतमी के नाम पे गौतमी पुत्र है, तो मदर, मदर का नाम है Gautami Balashri. This also shows कि जो मदर है या जो फीमेल है, जो क्वीन है, वो इंपॉर्टेंट है। जो राजा है वो अपनी मदर के नाम पे टाइटल ले रहा है, अपना नाम गौतमी पुत्र बता रहा है। दैट शोज कि मदर की पोजीशन या ओवरऑल फीमेल की पोजीशन अच्छी है इन दिस सोसाइटी, राइट। तो फिलहाल तो गौतमी पुत्र जो है, अ, तो गौतमी बालाश्री ने एक नासिक में एक प्रशस्ति लिखी है अपने बेटे के बारे में, राइट। नासिक, नासिक में, नासिक में उन्होंने जो है गुफा में एक प्रशस्ति लिखवाई है अबाउट हिज सन, है ना। होता है ना कि हाँ मदर अपने बेटे से बहुत प्यार करती होती है नॉर्मली भी, राइट, है ना। और यहाँ पे उनका बेटा जो है वो है भी जो है विक्टोरियस, राइट, है ना, जो है, है भी, अ, जीत भी उन्होंने हासिल करी है बहुत सारी। तो ना तो डेफिनेटली बनता है कि माँ अपने बेटे की तारीफ करेगा, मेरे बेटे ने ये कर दिया वो कर दिया। तो कुछ इस तरह की तारीफ हमको नासिक प्रशस्ति में, नासिक में जो है गौतमी पुत्र सतकर्णी के बारे में मिलती है। और यहीं से हमें उनके बारे में बहुत सारी बातें पता चलती हैं। जैसे कि ये कहते हैं कि मैं हूं एक बमहाना, एक बमहाना। तो टेक्निकली जो, जो, जो है, अ, satavahanas हैं, दे क्लेम कि वो ब्राह्मण है, राइट, है ना भाई, होंगे, but, but mostly we understand कि दे क्लेम कि वो ब्राह्मण है, राइट, है ना। और इसीलिए, इसीलिए जो है गौतमीपुत्र सतकर्णी कह रहे हैं कि मैं हूं एक ब्रह्माना, यानी मेरे जैसा ब्राह्मण कोई है ही नहीं। पीयरलेस ब्राह्मण अपने आप को कह रहे हैं कि हाँ जो है मैं हूं कैसा, मैं हूं पीयरलेस ब्रा-, पीयरलेस ब्राह्मण। प्लस ये भी एक टाइटल ले रहे हैं दक्षिणपति, दक्षिण, दक्षिण पथपति, राइट, कि साउथ के साइड के जो है दक्षिण पथ के साउथ के साउथ में आने वाले रूट के जो है राजा कौन है, दक्षिण पथपति कौन है, Gautamiputra Satakarni. Now, now he is known for one incident which is, which is versus Nahapana. Nahapana. अब जरा इस कहानी को समझने की कोशिश करते हैं कि ये नहापना वाली कहानी क्या है, राइट, है ना। सबसे फेमस स्टोरी या सबसे फेमस जो है, uh, you can say incident, because Gautamiputra Satakarni सबसे बड़े राजा हैं यहाँ पे। तो बात करते हैं कि हाँ जो है यहाँ पे, यहाँ पे एक्चुअली लड़ाई है वेस्टर्न क्षत्रप और satavahanas की। वेस्टर्न क्षत्रप हमें याद आया कि साकाज आए थे, साकाज की बहुत सारी ब्रांचेस थी और साकाज की एक ब्रांच ऐसी है जो गुजरात एरिया में और थोड़ा सा डेक्कन एरिया में स्थित है, राइट। वो कौन सी ब्रांच है? वो है वेस्टर्न क्षत्रप। तो टेक्निकली वेस्टर्न क्षत्रप कौन है? वेस्टर्न क्षत्रप है साकाज। तो इनका जो सबसे बड़ा युद्ध है, सबसे बड़े एडवर्सरी हैं, वो है साका, यह है वेस्टर्न क्षत्रप। सो, तो गौतमीपुत्र छतका-, सतकर्णी, तो हो क्या रहा है यहाँ पे, थोड़ा सा मैं और दिखाऊं आपको। तो वेस्टर्न क्षत्रप इस एरिया में डोमिनेट कर रहे हैं और यहीं बगल में किसका राज्य है? satavahanas का। तो दोनों टेक्निकली पड़ोसी हैं। अब होता क्या है, होता यह है कि जो है नहापना जो है, नहापना जिनका टेक्निकली रूल इस एरिया में है, वो एक्सपैंड कर जाते हैं southwards in Nasik and all, right, plus Malwa में भी उनकी, उनकी स्टैंडिंग है। तो नहापना इस तरह से एक्सपैंड कर रहे हैं। अब टेक्निकली जब ये एक्सपैंड कर रहे हैं तो ये एक्सपैंड कर रहे हैं, ये एक्सपैंड कर रहे हैं satavahanas के रूल में, राइट। तो पहले तो ये जीत, पहले तो जीत हासिल इन्होंने कर ली थी, राइट, है ना, ऑलरेडी जीत हासिल कर चुके थे। बट नाउ जब गौतमीपुत्र सातकर्णी थ्रोन पे आते हैं तो then he has defeated Nahapana and he has actually killed Nahapana. तो वेस्टर्न क्षत्रप, तो वेस्टर्न क्षत्रप के राजा नहापना को उन्होंने मार दिया, प्लस, प्लस उनके सिक्के थे बहुत सारे, तो कुछ 8000 सिक्के थे। 8000 सिक्के में जो नहापना की फोटो बनी हुई थी, पोर्ट्रेट बना हुआ था, उसके ऊपर, उसके ऊपर उन्होंने गोद दिया, राइट, है ना। ही इज लाइक कि हाँ उन्होंने दोबारा स्ट्रक किया, रीस्ट्रक किया और उनका फेस जो है उन्होंने कट कर दिया, राइट, है ना। तो रीस्ट्रक करे हैं इन्होंने नहापना के coin, which is famous incident, क्योंकि हमें वाकई ये कॉइन्स मिले कि हाँ जो है खाली लिखा नहीं हुआ है, सही में उन्होंने रीस्ट्रक किया है। Plus now, now he will occupy Malwa area, he will occupy Kathiawar या फिर गुजरात एरिया। तो नाउ ही विल एक्सपैंड, और वो उल्टा जो है उनके राज्य में एक्सपैंड करेंगे, तो अब मालवा तक राज्य पहुंच जाएगा, प्लस इधर काठियावाड़ तक जो है राज्य पहुंच जाएगा गौतमीपुत्र सातकर्णी का। तो this is the one of the most famous incident Gautamiputra Satakarni, जब पता चलता है कि हाँ उन्होंने हरा दिया है, उन्होंने हरा दिया है नहापना को, है ना। कहते हैं नहापना का नहापना अलग अलग कर दिया, राइट, नहा अलग पना अलग, है ना। अगेन जस्ट याद करने के लिए ऐसी बात कह रहा हूं मैं, with all due respect to the person, राजा है भाई, है ना। तो खैर, तो नहापना, नहापना क्या है, साका है, वेस्टर्न क्षत्रप है, भूलिएगा नहीं, राइट। हम बात कर रहे हैं कि ही इज अ वेस्टर्न क्षत्रप, साका है भाई, फॉरेनर थे तो ठीक ही है, चलो साका, यही इनका राज्य था। तो this is the most famous incident of Gautamiputra Satakarni. Now तो गौतमीपुत्र सातकर्णी के बाद जो है अगले जो राजा बनते हैं वो है वशिष्ठ पुत्र पुलमई। वशिष्ठ पुत्र Pulumayi. So now next king is Vashishthiputra Pulumayi. Let us talk about Vashishthiputra Pulumayi. तो 130 से 154 का जो राज्य है वो है वशिष्ठ पुत्र पुलमई का। इनको भी मार्क करते हैं, right. So next is starting from 130 to 154, right. ये जोन जो है is Vashishtha Putra Pulumayi. Again years are not at all important, rough idea 100 से 200 के बीच ही कहानियां हैं, राइट। पहले गौतमीपुत्र सातकर्णी आए, फिर वशिष्ठ पुत्र पुलमई आए। ना वशिष्ठ पुत्र पुलमई, तो अब हुआ क्या कि हाँ ही हैज एस्टैब्लिश्ड, ही हैज एक्सपैंडेड, तो इनकी कैपिटल है पैठान, जो हमें पता चलता है कि हाँ एक कैपिटल इनकी क्या है, पैठान। ऑलरेडी इसके पहले राज्य एक्सपैंड हो चुका है। तो टेक्निकली अगर हम समझें तो इस समय, इस समय satavahanas का अच्छा खासा बड़ा राज्य एग्जिस्ट करता है। प्लस मालवा तक पहुंच चुके हैं भाई, अभी, अभी जो है जीते थे, राइट, तो मालवा एरिया तक एक्सपैंड कर चुके हैं। प्लस अभी हमने समझा कि हाँ जो है पैठान में प्रतिष्ठान या पैठान एक ही बात है, पैठान, पैठान उनकी एक कैपिटल भी है, वशिष्ठ पुत्र पुलमई। नाउ अब यहां पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो वेस्ट, वेस्टर्न क्षत्रप थे जो कि हार गए थे पिछली बारी, अब वेस्टर्न क्षत्रप की एक दूसरी डायनेस्टी है, वेस्टर्न क्षत्रप एक दूसरे राजा आते हैं जिनको आप जानते हैं, इनका नाम है रुद्रदामन। हम लोगों ने डिस्कशन किया था रुद्रदामन का, राइट, रुद्रदामन। तो रुद्रदामन इस समय, रुद्रदामन का भी राइज हो रहा है कि अगर यहां पे अगर वशिष्ठ पुत्र पुलमई बैठे हुए हैं तो राइज हो रहा है रुद्रदामन का। Now Rudradaman will defeat, will defeat Vashishtha Putra Pulumayi. ये हमने लास्ट चैप्टर में बात करी थी। तो वशिष्ठ पुत्र पुलमई को इन्होंने हरा दिया है तो रुद्रदामन से वो हार जाएंगे। तो दो बार हराया है, ट्वाइस, राइट, है ना। लेकिन, लेकिन एक और बात है इसमें, एक और कैच है कि वशिष्ठ पुत्र पुलमई से उनका मैट्रिमोनियल रिलेशनशिप भी है। वशिष्ठ पुत्र पुलमई उनके एक्चुअली सन इन लॉ हैं। तो पहले नेगोशिएशन में ऐसा कुछ विवाह हो चुका होगा, and that is the reason कि उन्होंने वशिष्ठ पुत्र पुलमई या satavahanas को डिस्ट्रॉय नहीं किया है। मैं रुद्रदामन की एक और बात आपको याद दिलाऊं, हम लोग बात कर रहे थे सुदर्शना लेख की, है ना, जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन, है ना, उन्होंने रिपेयर कराया था और उसमें उन्होंने बात करी थी चास्ट संस्कृत में इंस्क्रिप्शन लिखवाया था उन्होंने, क्योंकि संस्कृत अब क्या है इस टाइम तक थोड़ा पॉपुलर सी हो रही है। तो रुद्रदामन की हम लोग बात लास्ट क्लास में कर चुके हैं और यहाँ पे हमने समझा वशिष्ठ पुत्र पुलमई को कि वशिष्ठ पुत्र पुलमई, तो फाइनली दोनों कहानियां हमारी मै-, मैच हुई। यहाँ रुद्रदामन जो है, रुद्रदामन हरा देंगे वशिष्ठ पुत्र पुलमई को। Now after this next king who matters is, is Yajnashri Satakarni, right, Yajnashri Satakarni. तो यज्ञश्री सतकारणी जो है हम इसलिए जानते हैं 165 से 194, तो this is like another important king. तो 165 से 194 हमको दिख रहे हैं, 165 से 194 हम बात कर रहे हैं यज्ञश्री सतकारणी की, राइट, है ना। वाई एस एस करके लिख रहा हूं मैं, या ऐसा चलो यज्ञ लिख लेते हैं, यज्ञ श्री सतकारणी, राइट, यज्ञ श्री सतकारणी। Now Yajnashri Satakarni is famous for trade, right, trade and navigation. Now Yajnashri Satakarni के समय में हमें क्या दिख रहा है, पहले भी था, लेकिन यहाँ पे हमें अच्छा खासा एक चीज नजर आ रही है कि यज्ञश्री सतकारणी के समय में ट्रेड हो रहा है, and this trade is happening between Rome and India.
तो रोम हमारा एक अच्छा ट्रेडिंग पार्टनर है। ओहो, ये हमने पहले भी बात करी है, राइट, बात याद दिलाता हूं आपको मैं। तो हम लोग बात कर रहे थे कि ये समा जो है, ये एरा जो है, जो हम बात कर रहे हैं 200 बीसी से 300 एडी या सीई, इस समय में हम लोगों ने बात करी थी कि चाइना से सिल्क रूट जा रहा है, याद आई बात, और जा रहा है रोमन एम्पायर के पास, करेक्ट। और हमने ये भी समझा था कि हाँ, जब ये वाला पार्ट, सेंट्रल एशिया वाला पार्ट कनेक्ट हो जाएगा तो डेफिनेटली टोल एंड ऑल आ रहा है, सिल्क हमारे यहाँ भी आ रहा है, हम लोग इससे कनेक्टेड हैं। तो ये बात हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कस करी थी। नाउ यहीं पे एक और बात हम समझते हैं कि we will get to know कि हम समुद्री एरिया से कनेक्टेड हैं, ट्रेड हमारा कनेक्टेड है, राइट, ऐसे देखिए, राइट, ट्रेड कनेक्टेड है। In fact not only with Satavahanas, Satavahanas के साथ साथ इवन अगला चैप्टर जो है हमारा संगम, उनके साथ भी रोमन ट्रेड तगड़ा हो रहा है और अच्छा खासा पैसा इंडिया कमा रहा है। इनफैक्ट यहां पे अगर मैं आपको एक, एक आध पोर्ट मार्क करूं तो इंपॉर्टेंट पोर्ट है Sopara, Sopara, right, you can write Kalyan, Sopara Kalyan, कम से कम दो पोर्ट जो है आप लिख लीजिए, right, which are, which are very very important, right, when it comes to, एक और लिख सकते हैं भरूच, गुजरात का भरूच, भरूच। तो now this trade is already on, तो रोमन के साथ हमारा ट्रेड चल रहा है और ये बात हमें यहाँ पे ज्यादा विजिबल दिखाई देगी। ट्रेड और नेविगेशन यज्ञ श्री सतकर्णी या वायसस के टाइम में जो है ज्यादा हो रहा है, राइट। इन्होंने वापस जो है आफ्टर, uh, वशिष्ठ पुत्र पुलमई वापस कोंकण और मालवा एरिया पा लिया है। कोंकण टेक्निकली आपका जो है ये, uh, गोवा एंड ऑल वाला रीजन जो हो गया वो भी इनको वापस मिल गया है साकास से। प्लस, प्लस अच्छा खासा ट्रेड एंड नेविगेशन होने लगेगा। और ये हमें इसलिए भी पता चलता है क्योंकि इनके सिक्के के ऊपर शिप बना हुआ है, राइट। तो सिक्के के ऊपर शिप बना हुआ है, that's also you know an indication कि यहाँ पे ट्रेड नेविगेशन वगैरह इस समय में हो रहा है। सो ये ओवरऑल जो कहानी है satavahanas का जो रूल है, जो है हमने बात करी 220 तक मैक्सिमम रहेगा, जिसमें ये तीन मेन राजा हैं जो है सेकंड, सेकंड हाफ में। शुरू में हमने कुछ राजाओं की बात करी, राइट, ये कुछ राजाओं का नाम आप अपने दिमाग में रख सकते हैं। तो, तो this was all about political history. अब बात करते हैं aspects of the material culture, right, है ना, मटेरियल कल्चर की बात करते हैं कि हाँ कल्चरल डेवलपमेंट इस जमाने में क्या हो रहा है। तो सो वी विल फाइंड कि हम लोग अभी बात कर रहे थे कि नॉर्दर्न इंडिया से बहुत सारे आइडियाज, बहुत सारे जो, जो है you can say theory, technology है वो फ्लो कर रही, राइट, ऐसी हम लोगों ने बात करी थी।
तो हम लोगों ने समझा, समझा था कि यहाँ पे मेगालिथिक कल्चर था, मेगालिथिक बिल्डर्स हुआ करते थे, बट साथ ही साथ इस because of the Mauryan empire बहुत सारा आइडिया नीचे की तरफ फ्लो करेगा, which includes, which includes iron में भी better technology, which includes paddy transplantation, which includes burnt brick का usage, which includes wells, which includes writing, which also includes state formation, which includes urbanization. तो अब एकदम ऐसा नहीं कि ब्रॉडकास्ट मैसेज है, फैल गया हर जगह और सब एकदम छा गए। धीरे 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 ये सारे ट्रेड्स हमें Satavahana एम्पायर में डेवलप होते हुए नजर आएंगे। तो ये जो मेगालिथिक कल्चर है, जो टेक्निकली बहुत सारी ट्राइब्स हैं, राइट, यहाँ पे तो ट्राइब्स होंगी ना, तो अभी जो ट्राइब्स हैं धीरे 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 इस कल्चर की तरफ डिफ्यूज होंगी। तो this is a slow process, right. In tribes को साथ में लेकर आना पड़ेगा, right. This will take some time, but, but this is a slow, slow process, और यहाँ की ट्राइब्स इंटीग्रेट होने लगेंगे। तो राज्य क्रिएट हो चुका है और ये कल्चरल डेवलपमेंट धीरे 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 होने लगेगा। नाउ विल सी, तो हम देखेंगे कि हाँ भाई पहले हम बात कर रहे हैं कि हाँ मेगालिथिक कल्चर है और फावड़े की बात हम कर रहे हैं, राइट। अब क्या है, नई टेक्नोलॉजी आ गई तो फावड़ा थोड़ा क्या हो गया है और बढ़िया सॉकेट वॉकेट बना दिया गया है, उसमें जो है ऐसा होल करके, है ना, जो है होल करके फिर ऐसा सॉकेट बना रहे हैं, तो सॉकेटेड होज, सॉकेट वाले फावड़े हमको नजर आने लगे। तो थोड़ा सा टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है, राइट। प्लस, प्लस हमें दिखाई देगा कि एरोहेड्स, एरोहेड में भी सॉकेट बनाना सीख गए, है ना। आयरन का सोर्स अगर हम देखें तो आयरन का सोर्स हमें दिखाई देगा कि मैं आपको शुरू में बता रहा था कि एक जगह है करीमनगर, राइट। अगर ये हैदराबाद है तो हैदराबाद के पास करीमनगर है, करीमनगर, वारंगल है। These are specially Karimnagar is the source of iron ore. तो यहां से आयरन आ रहा है, इस, इस एरा में भी आ रहा है। तो one thing is iron ore. तो एक आप अगर बात करें कल्चर की बात करें यहाँ पे कल्चर या मटेरियल कल्चर, तो एक आप लिख सकते हैं आयरन ओर के बारे में। यहाँ टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो रही है, एक होल्स की टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो रही है, फावड़े बहुत बढ़िया हो रहे हैं, प्लस ऊपर से बेटर टेक्नोलॉजी आ रही है तो प्लॉशेयर वगैरह भी इस्तेमाल होने लगे। एक पॉइंट ये हो गया। दूसरा, गोल्ड भी ढूंढ लिया गया है, गोल्ड। और गोल्ड क्या कॉइन वगैरह में गोल्ड यूज हो रहा है? कॉइन्स में नहीं, ऐसा नहीं कि सिक्के छापे जा रहे हैं जो है गोल्ड के। ये जो, ये जो इस्तेमाल हो रहा है ये ओवरऑल जो है लेट्स से ईंटों की तरह इस्तेमाल हो रहा है, बुलियन की तरह इस्तेमाल हो रहा है, राइट। यहाँ इतना सोना, एक किलो सोना दे देंगे, बदले में कुछ खरीद लेंगे, समथिंग लाइक दैट, राइट। तो गोल्ड इस्तेमाल हो रहा है, पर ये गोल्ड आ कहां से रहा है? ये भेज रहे हैं रॉकी भैया, मतलब सॉरी कोलार गोल्ड फील्ड्स, केजीएफ।
राइट। तो केजीएफ से, कोलार से, कोलार की गोल्ड फील्ड से सोना वगैरह ढूंढ लिया गया है। हाँ, ये भी, ये भी एक डेवलपमेंट है भाई इस समय, राइट है ना, कि हाँ जो है सोना वगैरह ये लोग जानते हैं। Plus, plus they also have lead, right, lead. तो मेनली कॉइनेज जो है यहाँ का, कॉइनेज जो है, कॉइन हमें लेड के कॉइन्स यहाँ पे नजर आएंगे। तो जो भी हम कॉइनेज देखेंगे हमें दिखाई देगा कि लेड बहुत डोमिनेट कर रहा है। इसके अलावा इसका मतलब ये नहीं कि खाली लेड के कॉइन्स है, कॉपर वगैरह के भी कॉइन्स हमें दिखेंगे, सिल्वर के भी कॉइन्स दिखेंगे, but it is mainly lead. अब आप कहेंगे सर लेड तो बहुत ही सस्ता मेटल है, क्यों ही इस्तेमाल कर रहे हैं? क्योंकि अभी ये जो स्टेट है ये बन रहा है, ऐसा कोई बहुत बड़ा स्टेट क्रिएट नहीं हो गया है कि हाँ जो है यू नो सोने के सिक्के छापे जा रहे, इतना पैसा हो गया, इतना नहीं है, है ना। तो उसी हिसाब से समझो कि हाँ जो इकोनॉमी है वो लेड कॉइन्स पे डिपेंडेंट है, राइट। लेड कॉइन्स यहाँ पे मेन तरीके के कॉइन्स हैं, ट्रांजैक्शन के लिए इस्तेमाल हो रहा है। तो इतना बड़ा कोई मौर्यन एम्पायर जैसा स्टेट डेफिनेटली नहीं है, बट यस रिच स्टेट है। अभी स्टेट बनना शुरू हुआ है, अभी कहानी बनी है यहाँ पे, राइट है ना। तो पहला ही स्टेट अभी महाराष्ट्र में देख रहे हैं, एकदम से थोड़ा एक्सपेक्ट करने लगेंगे। अब भाई अशोकन एम्पायर जब क्रिएट हुई थी तो उसके पहले हमने देखा था जो है हरियंका से कहानी चालू हुई थी, उसके पहले आर्यंस आए थे, they were also warriors only, right है ना, जो फाइटिंग, फाइटिंग में थे, वॉरियर्स थे, आप ऐसे कह सकते हो, राइट है ना। तो उसके पहले भी थे, फिर हरियंका आए, फिर तो सिसुनागाज आए, फिर नंदाज आए, तब कहीं जाके मौर्याज आए। तो पहला स्टेट थोड़ा है मौर्याज। तो वैसे ही यहाँ पे समझो कि ये तो पहला ही स्टेट है, अभी तो शुरू हुई है कहानी, राइट। तो लेड कॉइन्स यहाँ पे जो है ज्यादा प्रिवेलेंट होंगे। इसके अलावा, इसके अलावा अगर हम समझें एग्रीकल्चर साइड, तो व्हाट वी विल रियलाइज कि एक बढ़िया एडवांस रूरल डेवलपमेंट हो रहा है। अब जो गांव है ये गांव बढ़िया प्रॉस्पर कर रहा है या फिर ग्रो करना चालू हो चुका है। अब ये बात हमको कैसे पता चली? हमको पता चली कि एक जो है राइटर है प्लाइनी, इन्होंने लिखी है नेचुरल हिस्ट्री, और ये हमको बताते हैं कि ये जो आंध्रा किंगडम है, जो satavahanas के किंगडम है, इसमें आर्मी बहुत बड़ी, बहुत बढ़िया आर्मी है। इसमें एक लाख इन्फेंट्री है, दो हजार कैवलरी है, राइट, हजार हाथी है। अब अगर इतनी बड़ी आर्मी है, यानी कि ये स्टेट रेवेन्यू कलेक्ट कर रहा होगा, समझ पा रहे हो, रेवेन्यू कलेक्ट कर रहा होगा तभी इन सबकी सैलरी जा पा रही होगी, है ना। This sounds like a standing army. तो ये स्टैंडिंग आर्मी तब होगी जब आपकी जेब में इतने पैसे होंगे कि आप इनको सैलरी दे, दे सके। ये रेवेन्यू कहां से आता है? ये रेवेन्यू गांव से आता है, यानी गांव इतने सक्षम है कि इतना रेवेन्यू दे सकते हैं, यानी कि रूरल डेवलपमेंट एक्चुअली हो चुका है, रूरल ग्रोथ काफी हो चुकी है, और यहां पे इतना पैसा इकट्ठा हो रहा है, इतना रेवेन्यू ये दे पा रहे हैं कि हाँ जो है ऐसी बड़ी आर्मी क्रिएट करी जा सके, पॉसिबल है। अब इसमें एग्रीकल्चर साइड, एग्रीकल्चर साइड एक तो आप आयरन प्लॉ शेयर का इस्तेमाल की बात कर सकते हैं, पर उसके साथ साथ समझें कि हाँ ये इसलिए हो रहा है क्योंकि एग्रीकल्चर बढ़िया कर रहा है, और एग्रीकल्चर में दो एस्पेक्ट इंपॉर्टेंट है। एक, एक पैडी ट्रांसप्लांटेशन, कि राइस ग्रो करने की जो टेक्निक है ये नॉर्थ इंडिया से शायद आ चुकी है, तो हमने देखा था कि मगध एरिया में, मगध के राइस में पैडी ट्रांसप्लांटेशन या फिर शाली की बात करी थी हमने महाजनपदास में, राइट। तो वो जो टेक्निक है अब वो हर जगह आ चुकी है, यहाँ भी आ चुकी है। तो राइस खूब प्रोड्यूस हो रहा है, खूब बढ़िया प्रोड्यूस हो रहा है। पहले किसी वाटर फील्ड में ट्रांसप्लांटेशन समझ रहे हो कि हाँ पहले किसी वाटर फील्ड में उसको उगाया, फिर जो भी पनप गए उनको कहीं जो है अलग कहीं उगा दिया। तो ऐसे दो बार में ट्रांजैक्शन में जो है चावल को उगाया गया, तो पैडी ट्रांसप्लांटेशन। दूसरा, दूसरा डेक्कन एरिया है, बिना कॉटन के कैसे बनेगा, तो कॉटन खूब प्रोड्यूस हो रहा है, राइट। तो राइस और कॉटन दोनों ही, दोनों ही खूब प्रोड्यूस हो रहा है, राइस और कॉटन, राइट। स्पेशली, स्पेशली हम देखेंगे तो कृष्णा गोदावरी दोआब जो है, राइट है ना, कृष्णा नदी गोदावरी नदी, ये भी मार्क करने की जरूरत है क्या, है ना, अभी ये तो बनाना, राइट। तो कृष्णा और गोदावरी नदी के बीच हम देख रहे हैं कि हाँ जो है खूब राइस कल्टीवेशन हो रहा है, राइट। डेक्कन साइड में आपका कॉटन का प्रोडक्शन हो रहा है, और ये हमें बताता है कि ओवरऑल, ओवरऑल जो है गांव जो है वो अच्छा ग्रो कर रहा है। बाकी भी और आगे देखेंगे, बट यस नाउ खाली गांव नहीं, अब हमें एक और चीज समझ में आएगी कि हाँ ये तो खाली गांव नहीं, शहरों का भी डेवलपमेंट हो रहा है। तो नेक्स्ट बात करते हैं कि हाँ भाई इसके साथ साथ गांव के साथ साथ तो इकोनॉमी में माइनिंग हमने देखा कि हाँ माइनिंग अच्छी चल रही है, गांव का डेवलपमेंट हो रहा है, और इसी में मटेरियल कल्चर में लास्ट पॉइंट ऐड करते हैं अर्बन डेवलपमेंट या फिर टाउन्स ग्रो कर रहे हैं, राइट। अनदर फैक्टर, अभी हमने रूरल की बात करी, राइट, अब बात करते हैं टाउन्स की। नाउ टाउन साइड हम देखेंगे, या तो टाउन साइड हमें क्या नजर आएगा कि हमको सबसे पहले हमको नजर आएगा कि ब्रिक्स का इस्तेमाल अच्छा खासा चालू हो चुका है। तो करीमनगर में ही एक जगह है, करीमनगर में ही, करीमनगर डिस्ट्रिक्ट में एक जगह आती है पेद्दा बंकूर, राइट, पेद्दा बंकूर करीमनगर डिस्ट्रिक्ट में ही लग रहा है। तो पेद्दा बंकूर में हमको क्या दिख रहा है, पेद्दा बंकूर में हमको दिख रहा है कि बर्न्ट ब्रिक्स ऑलरेडी यूज हो रहे हैं, बर्न्ट ब्रिक्स बनना चालू हो चुके हैं। तो one thing, one thing is started using burnt bricks. Plus हमें बहुत सारे रिंग वेल्स मिल रहे हैं, बहुत सारे कुएं मिल रहे हैं। अब कुएं का फायदा यह है कि जब आप कुआं बना लेते हैं तो उसके बाद फिर जरूरी नहीं है कि नदी के किनारे ही रहा जाए। तो ऐसे कुछ 22 हमको ब्रिक वेल भी मिले, हमको दिखाई दे रहा है 22 मिले हैं और भी रहे होंगे। तो हमें दिखाई दे रहा है कि हाँ जो है ब्रिक वेल्स का इस्तेमाल होने लग गया है, और इसका मतलब, इसका मतलब जो है अब जो है कहीं नदी के पास रहने की जरूरत नहीं। Not only, not only burnt bricks but इसके साथ साथ टाइल्स वगैरह बनाई जा रही है, फ्लोर टाइल्स, कि भाई सुंदर लगेगा, राइट है ना, टाइल बिछा देंगे तो अच्छा लगेगा। तो फ्लोर टाइल्स वगैरह भी जो है बननी क्या हो गई हैं, चालू हो चुकी हैं। नाउ, नाउ इन अर्बन एरियाज में तो नाउ धीरे धीरे क्या हो रहा है कि हैबिटेशन डेंस होता जा रहा है, लोग पास पास रहने लग रहे हैं। तो वी विल सी कि हाँ टाउन्स का डेवलपमेंट हो रहा है। अब जैसे टाउन्स में हमें दिखाई देगा कि हाँ there are, there is a drainage system, right, और वो भी अंडरग्राउंड।
है ना, ऐसे नाली है, ढक रखा है, है ना, तो ऐसा कवर्ड ड्रेनेज सिस्टम या फिर अंडरग्राउंड ड्रेनेज सिस्टम, राइट, है ना, जो है हमें दिखाई देगा। और प्लस ये जो ड्रेनेज सिस्टम है इसमें से पानी जा रहा है कहीं सोक पिट में। अब आप कहेंगे सर ये क्यों इंपॉर्टेंट है? इंपॉर्टेंट ये है, दिखाता है कि हाँ कोई प्लानिंग है, ऐसा रैंडम नहीं है कि जो है यू नो मैंने एक हज़ार स्क्वायर फीट का प्लाट खरीद लिया, घर बना दिया, नाली बाहर निकाल दी, फिर सामने वाले ने वो भी प्लाट खरीद लिया, उसने नाली बाहर निकाल दी, नालियां ऐसे बह रही हैं घरों के सामने, तालाब बन रहा है, ऐसा नहीं है, right. It is a very much planned development, और प्लान्ड डेवलपमेंट होने की वजह से there is proper sewage, sewage services and all, कि हाँ ड्रेनेज है, अंडरग्राउंड जो है यू नो पाइप ऐसे पानी जा रहा है, कहीं सोक पिट में पानी ले जाके जो है कर रहे हैं, यानी कि हाइजीन, हेल्थ, इन सारी चीज़ों का ध्यान रखा जा रहा है। अदरवाइज टाउन में क्या होगा कि अगर सब स्लम टाइप ऐसे आसपास रहने लगेंगे, राइट, तो स्लम टाइप जो है यू नो एरिया हो जाएगा, डिजीज वगैरह होने के चांसेस बहुत सारे हैं। तो आंध्रा कंट्री में हमें टोटल तीस, थर्टी वॉल्ड टाउन, मतलब टाउन है और उसकी बाउंड्री भी बना रखी है ऐसे पत्थरों से, जो है, आ, ईंटे, ईंटों से, राइट, इस तरह का वॉल्ड टाउन हमको नजर यहाँ पे आ रहा है, राइट। तो दिस शोज कि हाँ अर्बन डेवलपमेंट भी इस एरा में हो चुका है। हाँ भाई, अर्बन डेवलपमेंट नागार्जुन कोंडा टाइप जो है शहर ऑलरेडी डेवलप हो रहे हैं, राइट। तो Pedda Bankur is one of the example, right. हमें समझ में आ रहा है कि हाँ now there are lot of towns over here. तो थर्टी, तो ये भी प्लाइनी बता रहे हैं हमको तीस वॉल्ड टाउन हमको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, है ना, जिस, जिस शोज की हाँ अच्छा खासा डेवलपमेंट हो चुका है ना, ना ऐसे, ऐसे रिंग वेल्स वगैरह हमें यहाँ पे नजर आ रहे हैं। प्लस रोमन ट्रेड की हमने ऑलरेडी बात करी है, trade, trade is an indication of, of urbanisation. तो रोमन ट्रेड की आप एक बात और लिख लीजिए कि रोमन्स के साथ है, रोमन एम्पायर के साथ ट्रेड हो रहा है। तो this is how, this is how this whole economy is growing, right. हमने समझा कि कल्चर में काफी बदलाव आ चुका है। नेक्स्ट बात करते हैं कि हाँ सोसाइटी में क्या चेंजेस आए। तो सोसाइटी में जैसे हम बात कर रहे थे, सोसाइटी में यू विल सी कि हम लोग कह रहे थे कि इस एरिया में क्या था, ट्राइब्स थे, राइट, है ना। This area was actually tribal area. अब जो satavahanas राइज कर रहे हैं, दीज ट्राइबल्स, ये भी पहले ट्राइबल ही रहे होंगे, है ना। देखिए satavahanas क्या रहे होंगे, पहले ट्राइब रहे होंगे वो भी। तो अब ये जो ट्राइब्स हैं, दीज ट्राइब्स गॉट ब्राह्मणाइज्ड, ब्राह्मण हो गए वो। और ब्राह्मण बनने की वजह से समझो कि एकदम से एग्जाल्टेड स्टेटस हो गया, एकदम से यू कैन से जो है, यू कैन से जो है, जो ओवरऑल सोसाइटी है उसमें थोड़ा सा सुपीरियर स्टेटस आ गया एज पर द वर्ण सिस्टम, राइट। तो ब्राह्मणाइज हो गया यहाँ पे। जैसे कि हम लोग देख रहे थे, एक एग्जांपल लेते हैं, गौतमी पुत्र सतकारणी। गौतमी पुत्र सतकारणी क्या कह रहे थे, वो कह रहे थे कि मेरे जैसा ब्राह्मण कहाँ ही है, राइट। तो एक बमहाना ऐसा करके टाइटल ले लिया था उन्होंने, विच शोज, विच शोज कि हाँ वो इस बात पे एम्फेसाइज कर रहे हैं, राइट, है ना, कि हम क्या है, ब्राह्मण हैं। Again let's understand this part. तो गौतमी पुत्र, गौतमी पुत्र ये भी कहते हैं, गौतमी पुत्र कहते हैं कि भाई मैं जो, मैं जो राज्य चला रहा हूं या ओवरऑल मैं राज्य चला रहा हूं धर्मशास्त्र के हिसाब से, और प्लस, प्लस जो फोर फोल्ड वर्ण सिस्टम है, राइट, जो चतुर्वर्ण आश्रम है, वर्ण सिस्टम, ये मैं स्टैब्लिश कर रहा हूं वापस। तो मैं वर्ण सिस्टम भी स्टैब्लिश कर रहा हूं वापस। यस, वर्ण सिस्टम की सोसाइटी में स्थापना कर रहा हूं, सोसाइटी जो है वो वर्ण सिस्टम के हिसाब से चलेगी, ऐसा भी कह रहे हैं वो। कह रहे हैं कि किसी भी तरीके का इंटरमिक्सचर, इंटर मैरिजेस अलाउड नहीं है। अब क्या कहना चाहते हैं वो? वो एक्चुअली बात कर रहे हैं, इंडिकेट कर रहे हैं साकास के बारे में, राइट। साकास की बात कर रहे हैं कि हाँ, satavahanas और साकास के बीच में मैट्रिमोनियल रिलायंस जो है अलायंस हुआ करते थे, राइट, है ना। तो that is the reason Sakas भी क्या है, वर्ण सिस्टम का पार्ट बन गए थे। तो कहीं ना कहीं वर्ण सिस्टम डाइल्यूट हो रहा है because of these you can say जो है ट्रांसग्रेशन या फिर कोई बाहर ही आ रहा है। तो कह रहे हैं कि ना ना ना, हम भाई ऐसा कोई इंटरमिक्सचर यहाँ पे आगे से अलाउ नहीं करेंगे। हालांकि हमने देखा था कि वशिष्ठ पुत्र पुलमई का भी जो विवाह है वो जो है साकास की फैमिली में ही हुआ है, बट स्टिल यहाँ पे गौतमीपुत्र कहीं ना कहीं ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि हाँ हम जो है ऐसा कुछ यहाँ पे अलाउ नहीं कर रहे हैं। Plus we will also find कि बहुत सारी वैदिक सैक्रिफाइसेस वगैरह भी होंगी, वैदिक सैक्रिफाइसेस जैसे कि अश्वमेघ यज्ञ, जैसे कि जो है वाजपेय यज्ञ। तो वे, वैदिक सैक्रिफाइसेस करके भी ये दिखाया जा रहा है कि भाई हम क्या है, हम वैदिक कल्चर को बिलोंग करते हैं, वैदिक रिचुअल्स, वैदिक सैक्रिफाइसेस में हमारा क्या है, विश्वास है। इनफैक्ट यहां पे एक क्या चाहिए है कि अगर ये ब्राह्मण्स है, राइट, तो एज पर दी धर्मशास्त्र ब्राह्मण्स रूल नहीं करते, टेक्निकली क्षत्रियों को रूल करना चाहिए यहाँ पे, है ना, कि हाँ ये कि क्षत्रिय कहते उसके बाद रूलर बनते तो थोड़ा सा सेंसिबल सा लगता, बट यहाँ पे ब्राह्मण्स हैं और एज अ ब्राह्मण्स कह रहे हैं हम यहाँ पे रूल करेंगे, right. So now now overall again इस बात को समझो कि जो है इस यही कारण है कि जो नॉर्थ इंडियन स्कॉलर्स होंगे उस समय, नॉर्थ इंडियन जो प्रीस्ट होंगे वो इनको जो है मिक्स्ड कास्ट मानेंगे या फिर प्योर ब्राह्मण जो है यहाँ पे नहीं कंसिडर करेंगे। Again not very very important but yes. तो ओवरऑल क्या समझे हम? ओवरऑल हमने समझा कि satavahanas बहुत एम्फेसाइज कर रहे हैं इस बात पे कि हम क्या हैं, ब्राह्मण से। बार बार बात में कह रहे हैं कि हम ब्राह्मण हैं, हम ब्राह्मण हैं, हम ब्राह्मण हैं, बार बार जो है इस बात को वो पुटअप कर रहे हैं। Second, second this also shows कि भाई इस जमाने में जो सोसाइटी है, ये सोसाइटी ट्राइब थी और अब इस सोसाइटी को एसिमिलेट करना है, तो tribal assimilation is also important. Tribal assimilation, अब इस ट्राइब को कैसे एसिमिलेट किया जाए, आइए समझते हैं इस बात को। तो हम क्या समझ रहे हैं कि भाई राज्य में, राज्य में बहुत सारी इधर उधर ट्राइब्स हैं, क्या ये सोशल ऑर्डर वर्ण सिस्टम को बिलोंग करती हैं? वर्ण सिस्टम को बिलोंग नहीं करती हैं। तो अगर इन ट्राइब्स को वर्ण सिस्टम में लेकर आना है या फिर इन ट्राइब्स को सोसाइटी में एसिमिलेट करना है, या फिर ऐसा कह लीजिए कि कोई अगर सोशल ऑर्डर स्टैब्लिश करना है, सोशल ऑर्डर, तो क्या किया जाए, क्या तरीका है भाई? तो यहां पे इन्होंने एक तरीका निकाला कि अगर लेट से हम ये जो पूरी जमीन है इस इलाके की, राइट, इस जमीन को अगर किसी बुद्धिस्ट मॉन्क को दे दें, बुद्धिस्ट मॉन्क, या फिर किसी ब्राह्मण को अगर हम दे दें, ब्राह्मण, है ना, कि हाँ भी जब वो कह भी रहे हैं कि हाँ वो ब्राह्मण्स है, तो ओवरऑल बुद्धिस्ट मॉन्क या ब्राह्मण दोनों को ही उन्होंने सपोर्ट किया है। तो बुद्धिस्ट मॉन्क या किसी ब्राह्मण को अगर हम दे देंगे तो उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि ये जो इलाका है यहाँ पे सोशल ऑर्डर लाने की जिम्मेदारी किनकी हो जाएगी, इनकी हो जाएगी। This is called as land grant. तो हम पहली बार देखेंगे कि लैंड ग्रांट दिया जा रहा है, जमीन दान दी जा रही, राइट है ना। और ये डोनेशन नहीं है, ये this is more of a grant कि हाँ ये आपकी जमीन है, इसमें जो भी पैसा वगैरह निकलेगा, जो भी जो है यहाँ पे हो रहा है वो वो आपकी देखरेख में होगा, उसका प्रॉफिट आपको मिलेगा या फिर उसका प्रॉफिट आपके संघ को जाएगा। तो बुद्धिस्ट मॉन्क और ब्राह्मण्स को यहाँ पे लैंड ग्रांट दिया जा रहा है। पहली बार हम ऐसे देखेंगे कि ऐसे रूलर्स जो कि लैंड ग्रांट का कॉन्सेप्ट स्टार्ट कर रहे हैं, राइट है ना, ग्रांट में लैंड दे रहे हैं। अब आप कहेंगे सर मौर्यंस भी तो दान देते थे, है ना। देखो पहली बात तो मौर्यंस जो दान देते थे वो प्रॉपर दान होता था, है ना, वो प्रॉपर दान होता था और वो बहुत ही फ्यू गिफ्ट्स वगैरह हैं, राइट। ऐसा कोई बहुत ही प्रिविलेंट सिस्टम नहीं था जैसा यहां पे हम देखेंगे, यहां पे लैंड ग्रांट एक प्रिविलेंट सिस्टम की तरह जो है उभर कर आ रहा है। तो लैंड ग्रांट, तो land grant is one of the you can say very very important concept. Let's understand कि इस लैंड ग्रांट से क्या होगा। तो जैसा कि हमने समझा कि हाँ ये जो लैंड ग्रांट है, ये लैंड ग्रांट दिया जाएगा ब्राह्मण्स को या फिर बुद्धिस्ट मॉन्क्स को, बुद्धिस्ट मॉन्क्स या फिर ब्राह्मण्स। अब इसमें ये जो ग्रांट दिया जा रहा है इसमें इसमें पूरी तरह से इम्यूनिटी भी प्रोवाइड करी जा रही है। इम्यूनिटी इन द सेंस कि हम आपको कभी परेशान नहीं करेंगे, कोई रॉयल ऑफिशियल जो है वो वहां पे उस इलाके में कुछ कलेक्ट करने गलती से टहलता हुआ कि हमको यहाँ पे जो है यू नो कुछ जानवर दे दीजिए, कुछ खाना दे दीजिए, ऐसा नहीं होगा। इस इस जो ये जो जमीन आपको दी गई है इसमें कभी कोई आर्मी जाकर इंटरफेयर नहीं करेगी कि हम इधर से गुजर रहे थे, सोचा आपसे जो है दो चार कुंटल जो है गेहूं ले जाए, राइट है ना, ये सारी चीजें यहां पर नहीं होगी। तो technically this is any kind of royal interference free, कोई भी इंटरफेरेंस यहां पे नहीं होगा कि हम आपको परेशान करें, आपसे कुछ सामान लें, ये सारी चीजें नहीं होंगी। तो टेक्निकली ये जो जमीन है ये काइंड ऑफ अ छोटा सा आइलैंड बन जाएगी satavahana के किंगडम में। अब इसका फायदा क्या होगा? सबसे बड़ा फायदा ये है कि अगर अगर बुद्धिस्ट मॉन्क्स और ब्राह्मण्स अगर इनसे इंप्रेस हो जाएंगे बिकॉज उनको लैंड ग्रांट मिला हुआ है, और कहेंगे कि हाँ भाई राजा बहुत अच्छा है, राइट है ना, राजा बड़ा दयालु है, राजा जो है स्वयं स्वयं उसमें भगवान के गुण हैं, राइट, कह देगा कि उसमें अर्जुन जैसी जो है क्षमता है, तीर चलाते हैं बहुत अच्छा चलाते हैं, राइट। तो इस तरह से क्या होगा कि जब जनता को ये बात पता चलेगी, जब ब्राह्मण्स के मुंह से, बुद्धिस्ट मॉन्क्स के मुंह से राजा की तारीफ निकलेगी, तो कहीं ना कहीं राज्य में लेजिटिमेसी आएगी।
राइट, राजा की पोजीशन सिक्योर हो जाएगी क्योंकि जनता को, आम जनता को लगेगा कि हमारा राजा देखो कितना बढ़िया राजा है, है ना, सो भीम जैसा पावरफुल है, राइट, बहुत शक्तिशाली राजा है, ऐसी फीलिंग आने लगेगी। तो पहली पॉइंट, पहला पॉइंट क्या है, लेजिटिमेसी। दूसरा, दूसरा, दूसरा पॉइंट जो हम समझ रहे हैं, most important point, point is tribal assimilation, कि जो ट्राइब्स हैं जो अभी सोशल ऑर्डर में एसिमिलेट नहीं हुई हैं उनको धर्म सिखाया जाएगा, उनको जैसे बुद्धिस्ट मॉन्क्स हैं उनको कहेंगे कि आप बुद्धिज्म में आ जाइए, इस तरीके से आपका जीवन यापन होना चाहिए, आपको खेती करनी है, राइट, है ना, खेती करेंगे तो ये होगा। सिमिलरली ब्राह्मण्स उनको वर्ण आश्रम में लेकर आ जाएंगे, कहेंगे सोशल ऑर्डर ऐसा होना चाहिए, आपको खेती करनी चाहिए, राइट, है ना, तो खेती करेंगे तो ऐसा ऐसा होगा। अब ये लोग भी खेती में इंटरेस्टेड हैं, रीजन खेती होगी तो प्रोडक्शन होगा, प्रोडक्शन होगा तो पैसे आएंगे, रेवेन्यू आएगा, रेवेन्यू आएगा तो रिलीजन है या फिर जो भी ये लोग इनका संघ है, राइट, ओवरऑल जो भी जो है यू कैन से ग्रुप है वो और एक्सपैंड कर पाएगा, है ना। तो ओवरऑल ट्राइबल एसिमिलेशन, और ट्राइबल एसिमिलेशन के साथ साथ जो है कहीं ना कहीं एग्रीकल्चरल एक्सपेंशन भी इसका हिस्सा, हिस्सा है, एग्रीकल्चरल एक्सपेंशन। तो tribal assimilation which leads to social order, right, है ना, कि सोशल ऑर्डर, सोसाइटी में ऑर्डर रहेगा। तो टेक्निकली ये पॉइंट भी अलग लिख सकते हो कि हाँ, एक तो एग्रीकल्चरल एक्सपेंशन हो रहा है, ज्यादा एरिया एग्रीकल्चर के अंदर आ रहा है, जो ट्राइब है अब वो, अब वो एग्रीकल्चर की तरफ शिफ्ट होके खेती करने लगेगी, तो ज्यादा एरिया एग्रीकल्चर में भी हो रहा है, प्रोडक्शन भी ज्यादा हो रहा है, राज्य के लिए भी हर तरीके से अच्छा है। प्लस जब ट्राइबल इस तरह के जिस, इस तरह से जो है यू नो आ जाएगी, एग्रीकल्चर करने लगेगी, तो सोशल ऑर्डर का कहने का मतलब ये है कि now there is law and order in the system. तो ये लैंड ग्रांट का जो कॉन्सेप्ट है टेक्निकली उनको राज्य चलाने में बहुत मदद करने वाला है। आई एम नॉट सेइंग कि सारी जमीनें दान दे देंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता, राइट, है ना, लेकिन, लेकिन फिर भी काफी हद तक उन्हें मदद करेगा, कई एस्पेक्ट्स में लैंड ग्रांट उनको मदद करेगा, राइट। इस पे एक आप मेंस का आंसर भी लिख सकते हैं, क्योंकि अब जो है यूपीएससी पूछ रहा है भाई, एंशिएंट से मेंस वगैरह के सवाल पूछ रहा है, तो सवाल पूछ सकता है कि भाई बताइए लैंड ग्रांट जो है क्यों satavahanas ने शुरू किया कि हम लैंड ग्रांट देना कर, शुरू करते हैं, राइट, ऐसा क्या फायदा मिल रहा था satavahanas को। तो you can elaborate in this aspect कि हाँ भाई लेजिटिमेसी है, ट्राइबल एसिमिलेशन है, एग्रीकल्चरल एक्सपेंशन है, प्रोडक्टिविटी है, लॉ एंड ऑर्डर है। You can also talk about कि इनका जो मैनेजमेंट स्किल होगा, राइट, वो भी अच्छा होगा, एंड दैट इज द रीजन इन्हीं को ग्रांट दिया जा रहा है। सो लैंड ग्रांट एक बहुत ही बढ़िया कॉन्सेप्ट हमें समझ में आया कि इस एरा में लैंड ग्रांट चालू हो चुका है। प्लस खाली राजा लोग नहीं, इवन ट्रेडर्स वगैरह भी, स्पेशली बुद्धिस्ट मॉन्क्स को ट्रेडर्स भी सपोर्ट करेंगे, ये भी पैटर्नाइज करेंगे कि हाँ कुछ धन ले लीजिए हमसे, राइट, कुछ और सपोर्ट चाहिए तो सपोर्ट ले लीजिए, है ना। तो ट्रेडर्स वगैरह भी जो है बुद्धिज्म को सपोर्ट करेंगे। तो खैर, तो इस, इस एरा में हमें देखेगा कि बुद्धिज्म और ब्राह्म-, जो है ब्राह्मणिज्म दोनों ही, दोनों ही अच्छा प्रॉस्पर कर रहा है, right. So this is one concept which is land grant. आइए देखते हैं जो है हम लोग क्या बात कर रहे हैं। तो हम लोग बात कर रहे हैं सोशल ऑर्गेनाइजेशंस की। एक हमने समझा कि हाँ कहाँ से ओरिजिन था, ब्राह्मण वाली बात समझी, और दूसरा मुद्दा हमने समझा लैंड ग्रांट का, right. Now another thing is craft and commerce.
तो हम देखेंगे कि ये जो टाइम है, क्योंकि ऊपर से बहुत सारे मर्चेंट्स और ट्रेडर्स और जो है आर्टिसंस, ये लोग भी साउथ, साउथ इंडिया में आ रहे हैं। तो ये जो, ये जो हम बात कर रहे थे जो है आइडियाज की, तो ये जो मूवमेंट है इसमें बहुत सारे ट्रेडर्स भी आएंगे, मर्चेंट्स आएंगे, आर्टिजन्स आएंगे। तो RS Sharma जी आर्टिजन्स में एक एग्जांपल देते हैं गंधिकास का। गंधिकास, गंधिकास बोले तो परफ्यूम में जो गंध, गंध मतलब स्मेल, तो जो परफ्यूम बनाते हैं परफ्यूमर्स, राइट, तो गंधिकास, तो ये एक बड़ा जो है फेमस प्रोफेशन हो जाएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोफेशन हो जाएगा इस समय का, राइट, है ना। और जो है ये लेटर ऑन, लेटर ऑन गंधिकास मतलब हो जाएगा शॉपकीपर। तो इनिशियली जो परफ्यूम बनाते हैं उनको गंधिकास कहा जाएगा, but this became so prevalent कि गंधिकास का मतलब हो जाएगा शॉपकीपर। और गंधिकास से ही वर्ड निकलता है, यही जो सबकास्ट है वही आगे जाके हम सुनेंगे गांधी। तो गांधी जी कहते हैं कि हम बनिया थे, मतलब बनिया है वो, राइट, है ना। बनिया मतलब, बनिया बोले तो जो है वैश्य, वैश्य हैं और बनिया है मतलब आर्टिजन क्लास को बिलोंग करते हैं, राइट, है ना, शॉपकीपर क्लास को बिलोंग करते हैं। तो बनिया जनरली जो वर्ड यूज होता है, right, that is for the shopkeepers, right, है ना। तो वो, वो बोलते हैं कि हाँ मैं बनिया हूं, है ना। तो वो जो वर्ड है वो बेसिकली वो यहीं से आप जो है इसको कनेक्ट कर सकते हैं, राइट। सो आर्टिजन्स वगैरह आ रहे हैं, यस, बहुत सारा स्पेशलाइजेशन इन क्राफ्ट हो रहा है, क्राफ्ट क्रिएट हो रहा है, राइट। क्राफ्ट क्रिएट होगा तो ट्रेड हो पाएगा। ट्रेड किससे होगा? हमने बात करी थी कि रोमन एम्पायर से भी ट्रेड होगा, है ना। तो रोमन एम्पायर से भी ट्रेड, यही एक और बात कह देते हैं कि रोमन एम्पायर से जो ट्रेड हो रहा है, right, that is mainly in textile, second spices. तो स्पाइसेस और टेक्सटाइल दो मेजर कंपोनेंट हैं जो रोमन एम्पायर को भेजे जा रहे हैं, बदले में खूब सारा सोना आ रहा है। नाउ we have discussed craft and commerce, right, plus plus हमने बात करी कि जो है, अच्छा एक और बात, सोसाइटी में हम लोग ऐसी बात सुन रहे थे कि गौतमी पुत्र सतकारणी, तो गौतमी मदर का नाम है, तो मदर के नाम पे हमें राजा का नाम दिख रहा है, बेटे का नाम दिख रहा है, तो थोड़ा सा मैट्रिलीनियल हमको जो है ट्रेसेस यहाँ पे नजर आते हैं कि हाँ थोड़ा सा एंगल है कि हाँ ये मैट्रिलीनियल स्ट्रक्चर है, राइट। मदर जो है वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, queen as a regent behave कर रही है, क्वीन जो है डोनेशन भी दे रही है, हमने ऐसा बात करा था कि तेरह गांव उन्होंने डोनेट कर दिए थे, तो वो डोनेशन वाली बात हमारी कंप्लीट हो गई है, राइट, है ना, कि लैंड ग्रांट एंड ऑल। तो फिलहाल, तो फिलहाल जो है क्वीन की जो पोजीशन है या फिर आप समझिए वुमेन की जो पोजीशन है सोसाइटी में, वो कंपैरेटिवली बेटर है इस सोसाइटी में, राइट। बट हालांकि, हालांकि राजा का बेटा ही राजा बन रहा है, तो दैट इज द रीजन कि ओवरऑल कल्चर पैट्रियार्कल ही है, but still position of the women is better और मैट्रिलीनियल के थोड़े ट्रेसेस हमें नजर आते हैं। ऐसी बात अपनी सोसाइटी के बारे में आप यहाँ पे लिख सकते हैं।
चलिए, तो this was all about society. Society में आपने बात करी, एक तो जो है बात करी ब्राह्मण, ब्राह्मणाइज्ड जो है ट्राइब है, ट्राइबल एसिमिलेशन की बात करी, लैंड ग्रांट की बात करी और traces of matrilineal culture, but overall, overall patriarchy, ये हमने डिस्कशन किया सोसाइटी में। अब बात करते हैं पॉलिटी में कि पॉलिटिकली यहां पे हमको क्या देखने को मिल रहा है। लेट्स ट्राई अंडरस्टैंडिंग, राइट, कि हाँ राज्य किस तरीके से चलाया जा रहा है, क्या जो है सिस्टम फॉलो किया जा रहा है। तो let's talk about administration. Now किसी भी राज्य की तरह यहां भी जो सुप्रीम पोजीशन है वो है राजा की, राइट है ना। किंग जो है राजा, ये सुप्रीम पोजीशन, तो he is the centre of the power, core, everything, सारी चीजें यहीं से एमिनेट होंगी। अब राजा कहता है कि मैं अपने राज्य का पालन करूंगा एज पर दी धर्मशास्त्र, राइट, धर्मशास्त्र के हिसाब से मैं यहां पे राजा, राज्य अपना चलाऊंगा, राइट है ना। जो है तो जो है ओवरऑल, ओवरऑल बुक कौन सी फॉलो हो रही है, धर्मशास्त्र। जैसे कि, जैसे कि ब्राह्मणाइज किंग्स में हम ऑब्जर्व करते हैं कि हाँ धर्मशास्त्र का पालन होगा, धर्मशास्त्र is a book on law and order, तो इसमें जिस तरीके का लॉ एंड ऑर्डर बताया गया है वो चीज यहां पर फॉलो होने वाली। तो फर्स्ट थिंग इज कि हाँ वो कह रहे हैं कि हाँ धर्मशास्त्र, धर्म जो है, धर्म का जो है यहाँ पे पालन होगा। Second thing is, second thing is कि राजा जो है, राजा, राजा फॉर द सेक ऑफ, uh, जो है लेजिटिमेसी, तो हमने पीछे एक बात करी थी डिवाइन थ्योरी ऑफ किंगशिप, कि राजा कई बार ऐसा कहता है कि वो भगवान से कनेक्टेड है। जैसे कि, जैसे कि जो है अशोक कहते थे कि मैं क्या हूं, देव नाम प्रिय हूं, देवताओं का प्रिय हूं। जैसे हम कुषाणों की बात कर रहे थे, वो कह रहे थे देवपुत्र हैं हम, राइट, हम, हम जो है देवपुत्र हैं। तो यहां पे भी हमें ऐसी ही बात मिलेगी कि राजा ऐसा कह रहा है कि हाँ मुझमें कुछ मिथिकल क्वालिटीज हैं, कुछ ऐसी सुपर पावर्स हैं, जैसे कि, जैसे कि मुझमें भीम की शक्ति है, मुझमें अर्जुन जैसी कला है, मैं तीर चला सकता हूं, राइट है ना। तो ऐसे जो है यू नो जो है माइथोलॉजिकल शक्तियां उनके पास है या सुपर पावर्स उनके पास एग्जिस्ट करती है, इस तरह से वो अपनी पोजीशन को लेजिटिमाइज करेंगे। तो एक बात वो धर्मशास्त्र को फॉलो करेंगे, दूसरी बात डिवाइन थ्योरी ऑफ किंगशिप जो है हमें यहाँ पे दिखाई देगी, प्लस लैंड ग्रांट पे भी हमने समझी थी लेजिटिमेसी की बात। Third thing which will observe कि हाँ ये कहीं ना कहीं कैसे हमें पता चलता है कि अशोकन अंपायर से जो है प्रभावित है, कि जो स्टेट चलाने का तरीका है वो कहीं ना कहीं अशोका का इन्होंने देखा है, मौर्यन अंपायर का इन्होंने देखा है। तो डिस्ट्रिक्ट को आहारा कहा जाता था, आहारा, तो यहां भी डिस्ट्रिक्ट को आहारा ही कहा जाएगा। यह मौर्यन अंपायर में आहारा कहते थे, ये भी आहारा कहेंगे। प्लस वहां पे हम जो है धर्म महामत्यास, महामत्यास की बात कर रहे थे, अमत्या, तो अमत्या मतलब होता है ऑफिसर, तो यहां भी अमत्या और महामत्या का जिक्र है। तो सेम जो है सेम अशोकन अंपायर से इंस्पायर्ड है, राइट, मौर्यन अंपायर से इंस्पायर्ड है। This is inspired by the Mauryan empire, ऐसा करके आप साइड में लिख लीजिए।
राइट। तो स्टेट चलाने का तरीका जो हम कह रहे थे कि हाँ ऊपर से आया है, हाँ ये ऊपर से आया है, राइट। एक बात। नेक्स्ट हमें दूसरी चीज दिखाई देगी यहाँ पे कि here we have a military and feudal traits. जरा दोनों बात समझते हैं कि क्यों कहा जा रहा है कि there is military and feudal traits. यहां पे जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, राइट, लेट्स से ये पूरा राज्य है satavahanas का। अब satavahanas क्या करेंगे कि भाई एक तो राजा बैठा हुआ है, लेट्स से, लेट्स से पैठान में राजा बैठा हुआ है, राइट, पैठान में राजा बैठा हुआ है, बट, बट वो इस पूरे एरिया को कुछ प्रोविंसेस में बांटेगा, कहेगा एक एरिया ये है, एक एरिया ये है, एक एरिया लेट्स से हाइपोथेटिकली एक, एक एरिया ये है, ऐसा करके जो है वो एरियाज में बांटेगा। सेंटर में कहेगा चलो कोर एरियाज में मैं रूल कर रहा हूँ रफली। नाउ अभी जो प्रोविंसेस हैं, प्रोविंसेस, प्रोविंसेस वो दे देगा किसी गवर्नर को कि हाँ ये जो इलाका है वो मेरे बिहाफ पे कोई गवर्नर रूल करेगा, राइट, गवर्नर रूल करेगा। अब ये गवर्नर, हम लोग मौर्यन एम्पायर में बात कर रहे थे कि राजा जनरली अपने बेटे को भेज देता है, तो प्रिंस को भेज देता है, कुमार को भेज देता है। बट यहां पे हम देखेंगे कि यहां पे जो गवर्नर है, गवर्नर जनरली क्या है, सेनापति है। तो technically this is military governor. और ये कहती हमको बात याद आई कि मिलिट्री गवर्नर की बात तो बाक्ट्रियंस कर रहे थे, राइट है ना, कि मिलिट्री गवर्नर स्ट्रैटेगोस, राइट है ना, मिलिट्री क्षत्रप होने चाहिए। तो ये जो कॉन्सेप्ट ऑफ मिलिट्री गवर्नर था, राइट, वेस्टर्न क्षत्रप पड़ोसी है इनके, तो कहीं ना कहीं मिलिट्री गवर्नरशिप का कॉन्सेप्ट यहां भी है। तो सेनापति जो है वही गवर्नर है, राइट है ना। तो ये एडमिनिस्ट्रेशन आप सोचिए, this is not modern administration, this might be inspired by जो फॉरेनर्स ने इन्वेड किया था, जैसे कि साकाज एंड ऑल। साकाज से इंस्पायर होके इन्होंने जो प्रोविंशियल गवर्नर, प्रोविंशियल गवर्नर रखा है वो एक्चुअली सेनापति है, उसके पास अपनी एक आर्मी है। अब आप कहेंगे ऐसा क्यों सर, क्यों किया इन्होंने? देखो इससे क्या है, एक तो ये प्रोविंस जो है स्ट्रांग हो जाएगा, कहीं से कोई इन्वेजन होगा, एक्सटर्नल इन्वेजन, तो वो सेनापति हैंडल कर पाएगा, तो क्या प्रोविंस सेफ हो जाएगा? प्रोविंस सेफ हो जाएगा। दूसरी प्रॉब्लम क्या है? दूसरी प्रॉब्लम है कि अभी नहीं, अब इसमें एक और बात कर देते हैं पहले कि नाउ सिमिलरली गांव में, गांव में देखते हैं कि मान लो इस प्रोविंस में एक गांव है, विलेज, विलेज का जो हेड है, हेड, हेड जो है, हेड, हेड को कहा जाता है गोलमिका, गोलमिका। ना आप कहेंगे हाँ सर गांव का हेड प्रधान होता है, कोई दिक्कत की बात नहीं। हाँ तो प्रधान ही जो है गोलमिका जिसे कहा जा रहा है गोलमिका, तो गोलमिका के पास भी अपनी छोटी सी आर्मी है।
राइट। आप देखोगे कि गोलमिका भी छोटी सी आर्मी रखे हुए है कि भाई गोलमिका जो है, गोलमिका के पास कुछ नहीं तो 9 रथ है, राइट, 9 हाथी हैं, 25 घोड़े हैं, 45, ऐसा रटना नहीं है, लेकिन हाँ एक छोटी सी आर्मी उसके पास भी एग्जिस्ट करती है। एंड दिस शोज कि हाँ आर्मी हर गांव में छोटी छोटी आर्मी है, राइट। समझिए कैसे छोटे छोटे गांव हैं, हर गांव में छोटी छोटी आर्मी बैठी हुई है, प्लस ओवरऑल सेनापति बैठा हुआ है, यानी कि there is strong military control. तो हमें एक वेरी स्ट्रॉन्ग मिलिट्री कंट्रोल दिखाई दे रहा है, राइट, बहुत ही स्ट्रॉन्ग मिलिट्री कंट्रोल दिखाई दे रहा है। और कहीं ना कहीं इससे हमें समझ में आ रहा है कि मोस्ट प्रोबेबली ये जो राज है ये राज्य कोअर्सिव होगा, जबरदस्ती करेगा। अगर मिलिट्री रूल है तो भाई जबरदस्ती होगी ना थोड़ी कि हाँ कोई भी हमारे हिसाब से जो है हमारे, हमारे, हमारे सिस्टम के बाहर नहीं जाएगा, कोई हमें चैलेंज नहीं करेगा, कोई चैलेंज करेगा तो उसे पकड़ लेंगे, राइट, है ना। तो यानी कि ये सिस्टम काफी कोअर्सिव भी दिख रहा है हमें satavahanas का। अब डेफिनेटली, डेफिनेटली हमने एक बात कही कि भाई अगर कोई बाहर से अटैक करेगा तो ठीक है, तो गवर्नर सेनापति उसे हैंडल कर लेता। ये गांव-गांव में सेना बिठाने की क्या जरूरत थी। नाउ ये जो गांव-गांव की सेना है, दिस विल इंश्योर कि अगर कोई इंटरनल रिबेलियन भी हो रहा है तो they will be able to handle. आप कहेंगे सर ऐसा क्यों हो सकता है? ऐसा हो सकता है क्योंकि जो ट्राइब्स हैं वो पूरी तरह से एसिमिलेटेड हुई नहीं है, अभी ट्राइबल एसिमिलेशन चल रहा है और हो सकता है बहुत सारी ट्राइब्स रिवोल्ट कर दे, राइट, रिबेल कर दे कि हमें नहीं चाहिए इस तरह का रूल, राइट, क्यों जबरदस्ती कर रहे हो, नहीं करना है खेती हमको, क्यों जबरदस्ती कर रहे हो। तो there can be a rebellion. उसको अगर आपको कंट्रोल करना है तो आपको इस तरीके का सिस्टम चाहिए, राइट, है ना। गवर्नर, तो गवर्नर आपको सेनापति चाहिए और गांव-गांव में छोटी-छोटी आर्मी चाहिए। इस तरह का एडमिनिस्ट्रेशन हमको देखने को मिलेगा। इनफैक्ट एक और शब्द हमें सुनाई देता है विच इज, विच इज कि हाँ राजा कहीं ट्रैवल कर रहा है तो उसने यहाँ पे कैंप लगा दिया, राजा कहीं ट्रैवल कर रहा है तो यहाँ कैंप लगा दिया, राजा कहीं ट्रैवल कर रहा है तो यहाँ कैंप लगा दिया। तो पावर सेंटर कई बार मूव करता रहेगा। तो ऐसे कैंप जो हैं मिलिट्री कैंप्स, थोड़े देर के लिए they will become very very powerful. They are called as Skandavaras, Skandavaras, Skandavaras and Kataka, Kataka, right, Skandavaras या कटका। तो इस तरह के मिलिट्री कैंप्स भी यहाँ पे पावरफुल होंगे। तो now what we are realising कि there are, there is a very strong military element in this, right, strong military element हमको यहाँ पे नजर आ रहा है। अब यहाँ पे एक और बात, मिलिट्री एलिमेंट तो सर आपने समझा दिया कि हाँ मिलिट्री एलिमेंट है, कहाँ गया हमारा मिलिट्री एलिमेंट? हाँ कि मिलिट्री एलिमेंट तो है, फ्यूडल ट्रेट है, जरा ये भी समझा दिए फ्यूडल ट्रेट।
है ना। जरा फ्यूडल ट्रेट भी समझते हैं कि फ्यूडल ट्रेट कैसे कहा जा रहा है। फ्यूडल ट्रेट ऐसे कहा जा रहा है कि ये जो सिस्टम हम लोगों ने बनाया है, जिसमें हमने समझा कि हाँ कोई, कोई लेट से जो है satavahanas, ये जो ट्राइबल satavahanas थे वो राइज कर गए और उनका ये राज्य क्रिएट हो गया। बट हो सकता है कि एक दूसरी ट्राइब हो, राइट, जो कि यहाँ पे ट्राइब टू एग्जिस्ट करती है। अब इसका जो हेड है, हेड इस ट्राइब का जो हेड है वो कहेगा कि राजा साहब आप राजा हैं और मेरा ये जो भी राज्य है वो आप ही के कंट्रोल में, राइट, है ना। लेकिन यहाँ, लेकिन यहाँ पे राज्य कौन करेगा, यहाँ का जो फ्यूडल लॉर्ड है जिसे कहेंगे महाभोजा, महाभोजा, राइट। तो जो फ्यूडल लॉर्ड है, यहाँ का जो फ्यूडल लॉर्ड है कहेगा मैं ही राज्य करता रहूँगा, लेकिन ये राज्य आपके ही सुपुर्द है, राइट। तो राजा महाभोजा, तो महाभोजा रिपोर्ट करेगा राजा को, लेकिन अपनी टेरिटरी में, अपनी टेरिटरी में वो खुद ही राज्य करेगा। यानी कि ये एरिया किसी फ्यूडल लॉर्ड के अंदर है, है ना। This is called as feudalism, कि फ्यूडल है, ये फ्यूडल लॉर्ड है, ये मेन राजा नहीं है, ये महाराजा है तो ये राजा है, ये महाभोज है तो ये राजा है। तो एक राजा है और राजा के नीचे जब कोई एक लेयर आ जाती है तो that is called as feudal, कि हाँ ये जो है वो फ्यूडल लॉर्ड है, राइट। ऐसे कई सारे लोग हो सकते हैं, हो सकता है इसके नीचे एक और लेयर हो कि हाँ महाभोजा है और महाभोजा के नीचे लेट से छोटी सी जगह और भी है, उस पर भी लेट से कोई रूलर बैठा हुआ है, छोटा छोटा जो है नवाब बैठा हुआ है, राइट, है ना, कि हाँ जो है एक आपका और जो है थर्ड नंबर पे आपका एक, आ, रूलर एग्जिस्ट करता है जो जनरली, जनरली लोअर पोजीशन पे होगा, सेनापति पे होगा। अब इसको बनाने का एक और तरीका भी है। ऐसा भी हो सकता है कि आपने ये एरिया जो है पूरा एरिया किसी सीनियर गवर्नर, सीनियर सेनापति को दे दिया, तो पूरा जो एरिया है वो किसी सीनियर सेनापति या फिर महाभोज के अंदर है, right. But then there are junior senapati, normal senapati. तो टेक्निकली हमें तीन ऑफिशियल लेयर नजर आएगी, एक राजा, राजा के नीचे महाभोजा, महाभोज के नीचे सेनापति, है ना। अगेन बहुत रिसर्च नहीं करनी, जस्ट ट्राई अंडरस्टैंडिंग कि हाँ राजा के नीचे भी हमें ऐसे पावरफुल पॉकेट नजर आएँगे और इसीलिए इसे फ्यूडल कहा जा रहा है। तो टेक्निकली इस राज्य में हमें दिखेगा कि फ्यूडल ट्रेट भी है और मिलिट्री ट्रेट भी है, दोनों तरीके के ट्रेट हमें यहाँ पे इस राज्य में नजर आएँगे, राइट। तो हमने मिलिट्री ट्रेट की और फ्यूडल ट्रेट की दोनों की बात कर ली है। तो नाउ, नाउ तो we have done, we are done with जो है पैटर्न ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। राजा की पोजीशन समझी हमने, धर्मशास्त्र फॉलो हो रहा है ये भी समझा हमने, प्लस हमने समझा कि लेजिटिमेसी के लिए वो कह रहे हैं कि कुछ मिथिकल पावर, सुपर पावर है, राइट। कभी कभी मैं उड़ता भी है, राइट, मतलब नहीं ऐसा मजाक है, राइट, है ना, कि हाँ जो है कुछ है ऐसी पावर, भीम की पावर है, राइट, है ना, कि हाँ मैं टाइल अपने हाथ से तोड़ देता हूँ, इस तरह की पावर्स वगैरह भी एग्जिस्ट करती है। Another very very important thing which we understood was कि हाँ भाई यहाँ पे मिलिट्री ट्रेट है मिलिट्री ट्रेट और फ्यूडल ट्रेट। यहीं पे एक और बात मैं आपको याद दिलाऊं, इसी को आप कंपेयर करो अगर मौर्यंस के साथ। मौर्यंस, मौर्यंस में सेंट्रलाइजेशन था, यानी कि वहां पे इस तरह से बटा हुआ कि कोई फ्यूडल ट्रेट होगा नहीं, वहां पे कोई फ्यूडल ट्रेट नहीं था। यहाँ पे फ्यूडल ट्रेट है, वहां पे सारी पावर राजा के पास है, उसके नीचे कोई और पावर सेंटर नहीं है, राइट। अगर गवर्नर भी है तो उसे रिपोर्ट करता है, तो टेक्निकली हर कुछ सब कुछ इनके कंट्रोल में है। जैसे अशोक है तो अशोक के कंट्रोल में सब कुछ है। प्लस हम बात कर रहे थे कि यहाँ पे काफी हैवी ब्यूरोक्रेसी है, राइट, जिसके लिए बहुत पैसा चाहिए। यहाँ पे क्या हैवी ब्यूरोक्रेसी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं? नहीं, यहाँ पे हम बहुत हैवी ब्यूरोक्रेसी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। Also you must understand, bureaucracy से भी ज्यादा खर्चा होगा मिलिट्री में, क्योंकि इतनी बड़ी आर्मी वगैरह बाय कोअर्शन अगर आपको राज्य करना है तो this will take a lot of you can say money, है ना। तो आपका मैक्सिमम एक्सपेंडिचर किसमें जाएगा? आपका जाएगा एडमिनिस्ट्रेशन में या फिर मिलिट्री को मेंटेन करने में। तो ये बात हो गई हमारी जो है, आ, जो है, आ, पॉलिटी की। अब बात करते हैं रिलीजन में, देखते हैं रिलीजन, राइट। रिलीजन, तो रिलीजन में जैसा कि हमने शुरू से बात करी है ना, हर बार ये कहा कि हाँ ब्राह्मण हैं लोग, राइट है ना, तो ब्राह्मण, तो हाँ जो है यू नो यहाँ पे ब्राह्मणिकल कल्चर काफी सपोर्ट किया जाएगा, राइट। जैसे पहले ही कहा कि वैदिक सैक्रिफाइसेस, राजा जो है वैदिक सैक्रिफाइसेस करेगा, कहेगा वाजपेयी यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ, राइट, ये सारी बातें होंगी। प्लस, प्लस वासु, वासुदेव, तो वासुदेव और कृष्ण इनकी पूजा होगी, है ना, तो भगवान वासुदेव और भगवान कृष्ण की पूजा होगी, तो टेक्निकली वैष्णव कल्चर है। अगेन हम बात कर रहे हैं रिलीजन की। रिलीजन में अगर हम बात करें ब्राह्मणिकल रिलीजन की, तो ब्राह्मणिकल रिलीजन में हमें दिख रहा है कि भाई एक तो वैष्णव कल्चर है, राइट है ना, वैष्णविज्म है, भगवान कृष्ण भगवान वासुदेव की पूजा हो रही है। प्लस, प्लस दूसरी चीज हम समझ रहे हैं कि वैदिक सैक्रिफाइसेस हैं, और बार बार कहा जा रहा है कि भाई हम ब्राह्मण हैं, वैदिक सैक्रिफाइसेस। प्लस क्या ब्राह्मणिकल ब्राह्मण्स को क्या लैंड ग्रांट मिलेगा? हाँ भाई लैंड ग्रांट मिलेगा। तो पैटर्नाइज किया जा रहा है, राजा द्वारा पैटर्नाइज किया जा रहा है, सपोर्ट प्रोवाइड किया जा रहा है, yes. Another angle which we will observe is Buddhism. क्या बुद्धिज्म को सपोर्ट मिलेगा? तो इन जनरल एंशिएंट इंडिया में आप समझिए किसी भी टाइम में किसी भी राज्य में रिलीजियस टॉलरेंस देखने को मिला है, तो कोई किसी धर्म के खिलाफ नहीं गया। एक आध एक्सेप्शन है, सुंगास वगैरह का एक्सेप्शन है, बट अदरवाइज कोई कभी किसी धर्म के खिलाफ नहीं जा रहा। किसी पर्टिकुलर धर्म को सपोर्ट कर सकता है, है ना, डेफिनेटली, बट क्या किसी दूसरे धर्म को खत्म करने की कोशिश होगी या उसको रिजेक्ट करने की कोशिश होगी? नहीं। तो ancient India is you can say known for religious tolerance. Ashoka भी स्वयं बुद्धिज्म अपना रहे थे, राइट, लेकिन स्टिल उन्होंने कभी किसी को फोर्स नहीं किया कि आपको भी बुद्धिज्म अपनाना होगा, ऐसा उन्होंने कभी नहीं कहा।
तो फिलहाल तो यहाँ भी ऐसा नहीं है, तो बुद्धिज्म ऑलरेडी डोमिनेंट रिलीजन था, बुद्धिज्म को यहाँ भी सपोर्ट मिलेगा, हाँ यहाँ भी सपोर्ट मिलेगा, यहाँ भी लैंड ग्रांट उनको मिलेगा। तो बुद्धिस्ट मॉन्क्स को लैंड ग्रांट वगैरह मिलेगा, यस। तो this is, this is something which will continue. तो Buddhism, Buddhism still being supported, yes still being supported. Why? Because society में काफी लोग बुद्धिज्म फॉलो करते हैं, there are Buddhist monks, right, इसीलिए this makes sense as well. तो हमें आर्किटेक्चर में भी अच्छा खासा इंपैक्ट देखने को मिलेगा, तो देखेंगे उसे। But, but what type of Buddhism? Mahayana Buddhism. तो हम देखेंगे कि साउथ इंडिया में महायान बुद्धिज्म काफी पॉपुलर होगा, महायाना, जिसमें दो इंपॉर्टेंट सेंटर, एक है अमरावती, अमरावती तो इसी के पास है धन्य कटका, महायान का you can say one of the branch का जो है यू कैन से जो है, आ, जो है ओरिजिन जो है वो यहीं पे है धन्य कटका में, तो धन्य कटका। दूसरा इंपॉर्टेंट सेंटर हमें दिखाई देगा नागार्जुन कोंडा, नागार्जुन कोंडा। तो बुद्धिज्म दो रिलेटेड, बुद्धिज्म रिलेटेड दो मेन सेंटर हैं, बट उसके साथ साथ भी हमें बहुत सारी चीजें और भी जो है रिलीजन में दिखाई देगी। तो नागार्जुन कोंडा और Amaravati they are very very important. Other than that Nashik and Junnar, right, ये भी आप ऐड कर सकते हैं, Nashik and Junnar, Nashik and Junnar. Plus Buddhism most importantly इस समय का आर्किटेक्चर डिफाइन करेगा, इस समय का आर्किटेक्चर बुद्धिज्म द्वारा डिफाइंड होगा, बुद्धिज्म आइडियल्स पे, बुद्धिज्म जो है फिलोसफी पे आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट होगा। तो दोनों ही धर्मों को सपोर्ट है, इतना ही बात ध्यान रखनी है, बाकी आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट में ऑलरेडी बातें याद रहेगी। ब्राह्मणिकल खाली वैष्णविज्म ध्यान रखिए, बाकी आपको बातें याद रहेंगी। लैंड ग्रांट हमेशा याद रहेगा, तो एनीवे आप लिख सकते हैं। तो नाउ तो वाकई आते हैं जो है फाइनली आर्किटेक्चर पे, राइट। हम कह रहे हैं कि हाँ बुद्धिज्म यहाँ पे आर्किटेक्चर को डिफाइन कर रहा है। नाउ, नाउ जब हम आर्किटेक्चर की बात करते हैं इस समय की आर्किटेक्चर, तो yes this is very much influenced by Buddhism. अब यहाँ पे बहुत सारा cave architecture, rock cut cave architecture हमें डेवलप होता हुआ नजर आएगा। अब ये, ये भी कॉन्सेप्ट कहां से आया था? ये भी कॉन्सेप्ट किसका था? अशोका का था, राइट, है ना। अशोका, अशोका के टाइम में, मौर्य टाइम में हम बात कर रहे थे बराबर केव्स की, एक केव काट के मैंने आपको दिखाई थी, मैंने कहा था एकदम चमक रहा है, शीशा देख सकते हो, है ना। तो फिलहाल तो यहां से वहां से जो केव का कॉन्सेप्ट है कि हाँ अशोका ने उसे इतना पॉपुलर कर दिया है, है ना, कि हाँ फैशन हो गया कि अशोका ने केव बनाई थी, हम भी बनाएंगे। तो satavahanas के टाइम में कुछ नहीं तो 400 से ज्यादा, 460 से ज्यादा जो है केव बनाई गई है। आज भी हम ढूंढ ही रहे हैं, राइट। आज भी जो है आप पेपर में देखते रहते हो कि हाँ फिर कहीं एक नई छोटी सी केव मिल गई है, है ना, कुछ नया डेवलपमेंट हमको हमारा हो गया है। तो these caves will be like in fashion. तो ऐसा नहीं है कि सारी केव satavahanas ही बना रहे हैं। केव जो है ट्रेडर्स जो है, मर्चेंट जो है, वो भी पैसा डोनेट करेंगे, वो भी केव्स बनवाएंगे, राइट, है ना। लोग जो है गांव वगैरह है वो भी पैसा डोनेट करेंगे और केव्स वगैरह बनवाएंगे। तो जरूरी नहीं कि सारा केव आर्किटेक्चर जो है यही लोग करा रहे हैं, satavahanas ही करा रहे हैं, बाय क्राउड जो है फंडिंग एंड ऑल, और जो है बाय मर्चेंट्स एंड ऑल। तो उस तरह का डोनेशन फंडिंग की वजह से भी केव आर्किटेक्चर डेवलप होगा। तो स्पेशली दो तरह की केव हम देखेंगे यहाँ पे। एक केव होगी चैत्य, शायद पहले हमने बात करी हुई है ये वाली चैत्य, और दूसरे विहारा। चैत्य, चैत्य बोले तो कि चैत्य होता है कि यहाँ कोई केव बनाई गई, राइट है ना, कि कोई केव बनाई गई लेट से, और उसमें यहाँ पे स्तूपा भी रख दिया गया, मतलब यहाँ पे पूजा करनी है, राइट। तो अगर पूजा करनी है, पूजा इन द सेंस ध्यान लगाने अगर आप इसमें, आप इसमें जा रहे हैं तो वो क्या होगा, वो चैत्य होगा। लेकिन अगर खाली रूम काटा गया है, उसमें कुछ ऐसी बेंच बना दी गई है कि यहाँ पे आके कोई सो जाएगा, राइट, रहने के लिए विहारा, तो vihara is residential, chaitya is for worship, meditation, right. So यहाँ पे चैत्य और विहारा दोनों तरह की केव्स हमको खूब नजर आएंगी, राइट। तो Satavahana आर्किटेक्चर में हम देखेंगे कि चैत्य और विहारा, राइट, जैसे कि करले केव खूब फेमस है इस टाइम में, करले, तो करले आप देखिए, तो अगेन मैंने कहा था कि हाँ जो है जैसे अशोक केव बनाते थे वैसा ही ओजी स्ट्रक्चर, चंद्रशाला स्ट्रक्चर यहाँ भी नजर आएगा। या अशोका पिलर टाइप हमको दिख रहा है यहाँ पे, राइट। आज अगर हम देखें है ना, तो अंदर आप देखिए तो यू विल फाइंड कि हाँ जो है ये अंदर स्तूपा रखा हुआ है, right. This is a chaitya. Plus, plus architecture अगर मैं आपको इसको समझाऊं तो आर्किटेक्चर ऊपर का पार्ट अगर आप देखो तो this is more like, this is more like कि ऐसा लगेगा कि जैसे बक्सा होता है ना, संदूक, संदूक खोला जा सकता है यहाँ से, थोड़ा यहाँ पे देखने की कोशिश करो तो ये जो छत है, छत, छत संदूक की तरह लग रही है, या फिर ओवरऑल देखो तो ये संदूक की तरह लग रहा है जिसको यहां से ऐसे खोला जा सकता है, खोला जा सकता है, ऐसा लगता है देखने में, खोला जैसा ही मैंने खोला जा सकता है, बट इस तरीके से केव काटी गई है कि हाँ this is what, this is what, this is vault, vault, right है ना, तो this is more like a vault. और प्लस इसका जो बैक साइड है, बैक साइड ऐसे हाथी के बैक की तरह है, राइट है ना, इसका जो एंड है वो हाथी के बैक की तरह है, तो इसीलिए कहा जाता है इसको एप्साइडल वॉल्ट, एप्साइडल वॉल्ट। प्लस ये साइड में पिलर भी दिए गए, अब इस पिलर के पीछे भी जगह है, हम, हम और आप यहाँ पे बीच में जा सकते हैं, राइट, और ऐसे जाके पीछे घूम के चक्कर लगा सकते हैं। तो ये क्या क्रिएट किया गया, प्रदक्षिणा पथ क्रिएट किया गया है ना, कि हाँ भाई घूमा भी जा सके, है ना, ऐसे जाएंगे घूम के उधर से वापस आ जाएंगे, तो प्रदक्षिणा पथ भी यहाँ पे क्रिएट किया गया है। तो इस तरह का आर्किटेक्चर यू नो जो है ग्रेजुअली हमें डेवलप होता हुआ दिखाई देगा। चैत्य और जो है विहारास का डेवलपमेंट हमें इस एरा में दिखाई देगा। तो now, now let's go ahead. इसके अलावा second, second thing which will be made is, is stupas. अब स्तूपास हमको अमरावती में दिखेगा, which is very very famous stupa, Amravati का स्तूपा, और दूसरा नागार्जुन कोंडा।
दोनों जगह हमें स्तूपास नजर आएंगे। तो अमरावती का स्तूपा अगर हम देखें तो स्तूपा तो अभी बचा नहीं है, राइट, लेकिन उसका एक जो है यू कैन से स्कल्पचर है, पैनल है, जो हमें स्तूपा के बारे में बताता है। तो ये काफी बड़ा सा स्तूपा है। एंड दिस स्तूपा, सांची के स्तूपा में यहाँ पे कोई डेकोरेशन नहीं, राइट, यहाँ पे डेकोरेशन है, राइट, प्लस, प्लस यहाँ पे मार्बल का बहुत ज्यादा यूजेज है, प्लस ये महायान बुद्धिज्म को कहीं ना कहीं दर्शा रहा है। ये जो पांच पिलर दिख रहे हैं ये आपको जो है बोधिसत्वास दिखा रहे हैं, है ना, कि पांच मेन बोधिसत्वास को दिखा रहे हैं कि हाँ ये पांच पिलर। तो somewhere it is, it is influenced by Mahayana Buddhism. तो अमरावती, तो अमरावती का stupa we don't have it today, but still it is like one of the very famous stupa कि हाँ जो समय रहा होगा। सिमिलरली नागार्जुन कोंडा, नागार्जुन कोंडा का डेवलपमेंट इतना ज्यादा satavahanas के टाइम में नहीं हुआ है जितना satavahanas के बाद रूलर आएंगे इक्ष्वाकुस। तो इक्ष्वाकुस के टाइम में जो है अच्छा खासा डेवलपमेंट होगा। अब यहाँ भी स्तूपा वगैरह दिख रहा है ना, these are the remnants over here. तो बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज वगैरह यहाँ पे होंगी, राइट, बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स होंगे, विहारास वगैरह होंगे, मॉन्क्स आके रहेंगे यहाँ पे, राइट। तो Nagarjuna Konda is another place which will flourish. तो this was, this was all about architecture. दो बातें ध्यान रख सकते हो, एक केव आर्किटेक्चर और दूसरा जो है, आ, दूसरा जो है, आ, स्तूपास, है ना। दो बातें आप लोग यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं कि मोनास्ट्रीज वगैरह बनी थी। इसके अलावा अजंता में पेंटिंग वगैरह भी इस समय में हुई है, वो भी आप ध्यान रख सकते हैं। प्लस स्तूपा का एम्बल-, आ, सांची स्तूपा का एम्बलिशमेंट मैंने आपको पीछे बताया था, वो भी आप यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। Now coming to the last topic, language. Language आप बताइए भाई कौन सी लैंग्वेज होगी, राइट है ना, ऑब्वियस है। तो यहाँ पे लैंग्वेज जो है वो प्राकृत है। तो प्राकृत एक्चुअली उनकी ऑफिशियल लैंग्वेज है। कॉइन्स वगैरह में जो इस्तेमाल हो रहा है, ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है, ऑफिशियल लैंग्वेज प्राकृत है। स्क्रिप्ट कौन सी होगी, एक ही है, ब्राह्मी। तो ब्राह्मी स्क्रिप्ट और प्राकृत लैंग्वेज, सारे इंस्क्रिप्शन हमें इसी में मिलेंगे और कोई बदलाव नहीं है। और इसी में मैंने आपको एक किताब का नाम बताया था, गाथा सप्तशती, राइट। गाथा सप्तशती किसने लिखा है, हाला, ओ हाला ने, राइट, हाला ने, खाली वो हाला नहीं, हाला। तो हाला ने लिखा है गाथा सप्तशती, राइट। एंड जो है this is one of the famous book जो इस समय की। तो language is your Prakrit. So this is all जो है ओवर हेयर। एक छोटा सा सवाल है, है ना, कि आपको बताना है, पढ़िए सवाल को और आंसर करिए ऑप्शंस में। आ, बाकी, बाकी मिलते हैं इन द नेक्स्ट जो है, आ, क्लास। पढ़ते रहिए, थोड़ा पीछे का जल्दी रिवाइज कर लीजिए और जो है वापस मिलिए in the next class. Bye bye, take care and good day.